Internet and Communication The Internet, Objectives इस हिस्से में आप सीखेंगे कि ISP क्या है, वेब ब्राउजर कैसे ओपन और कैसे ग्लोज किया जाता है और इसे कैसे इस्तमाल किया जाता है. Internet Explorer 11 में कौन-कौन से फीचर्स और उनके क्या-क्या काम है, एक से ज्यादा वेब पेजिज कैसे ओपन किये जाते हैं और ब्राउजर की सेटिंग्स और हेल्प फाइल कैसे यूज की जाती हैं. Internet Terminologies इस लेसन में हम सबसे पहले Internet में इस्तेमाल होने वाली मुख्तलिफ Terminologies के बारे में जानते हैं. सबसे पहले हम WWW को समझते हैं. जैसा के हमने पिछले लेसन में आपको बताया था कि शुरू में Internet का इस्तेमाल, Academics और Research Communities तक महदूद था. लेकिन 1991 में टिम बर्नर्ज ली और जॉर्पिन लैब के Members ने नया सिस्टम तज्वीज किया जिसको WWW यानि World Wide Web का नाम दिया गया. Web के माइनी जाल के हैं, यानि ये Information का एक जाल है जो पूरी दुनिया पर फैला हुआ है. World Wide Web दरसल Documents का Online मजमूआ है. जो दुनिया भर के Computers जिनको Servers कहते हैं में Store हैं. ये Servers इंटरनेट के जरिए Connected होते हैं. जब हम इंटरनेट से Connected होते हैं, तो हम World Wide Web से घर बैठे हर किसम की Information को हासिल कर सकते हैं. World Wide Web से Information को हासिल करने के लिए Web Browser को इस्तेमाल किया जाता है, जिसको हम आगे के सेक्शन में डिसकस करेंगे. बहुत से लोगों का ये ख्याल है कि इंटरनेट और World Wide Web एक ही टर्म हैं. लेकिन ऐसा नहीं है. इंटरनेट और www, यानि World Wide Web दोनों मुक्तलिफ टर्म्स हैं. World Wide Web इंटरनेट के जरिए इंटरनेट के जरीए इंटरनेट को एक्सेस करने का तरीका एक कार है, जबके इंटरनेट और बहुत से मकासित के लिए इस्तमाल होता है, जिसमें इंस्टन्ट मैसेजिंग और इमेल वगेरा शामिल हैं. वेब पेज, वेब साइट, वेब सर्वर. जब हम इंटरनेट को इस्तमाल करते हैं, तो इसमें वेब पेज, वेब साइट और वेब सर्वर की टर्म्स को बहुत ज़्यादा इस्तमाल करते हैं. लहाज़ा आए इनको डिफाइन करते हैं. सबसे पहले हम वेब साइट को समझते हैं वेब साइट दरसल मालूमात का जरिया है ये किसी भी टॉपिक के बारे में बहुत स्यादा मालूमात फराहम करता है हर वेब साइट को कोई इंडिविज्वल, कमपनी, और्गनाइजेशन या इंसिट्यूट पगेरा मेंटेन करते हैं यानि इसमें लेटिस्ट इन्फरमेशन आड़ करते रहते हैं मसलन वर्चुल युनिवरसिटी की अपनी वेब साइट है जिसमें वर्चुल युनिवरसिटी के बारे में हमें इंफरमेशन मिलती हैं अगर इसमें कोई तबदीली करनी हो तो वर्चुल युनिवरसिटी के नुमाइन दे इसको मेंटेन करते हैं जिस तरह एक किताब बहुत से सफात का मजमुआ होती है बिलकुल उसी तरह एक वेब साइट में एक से ज्यादा वेब पेजीज होते हैं वेब पेज एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिसमें साउंड्स, इमिजेज, टेक्स्ट और वीडियोज वगएरा शामिल होती है जिस तरह किसी किताब को बुक्शूप से हासल करते हैं, इसी तरह किसी वेब साइट को अपने कम्पीूटर में देखने के लिए एक दूसरे कम्पीूटर से request करना परती है इस कम्पीूटर को Web Server कहते हैं ये ऐसे computer होते हैं, जो internet से हर वक्त connected होते हैं. हर website का अपना server होता है, जो इस website को handle करता है. Web server में एक खास software होता है, जिससे मुख्तले websites को web server में store किया जाता है. मसलां, ये एक web page है. जब एक से ज्यादा web pages को इकठा किया गया, तो इसे website का नाम दिया गया है. Internet Service Provider, ISP इस section में हम आपको बहुत अहम term ISP के बारे में बताते हैं. ISP, Internet Service Provider का मुखफ़ है. जैसा के नाम से जाहर है, ISP इंटरनेट फराहम करने वाली company है. ISP ऐसी organization को कहा जाता है, जो सारफीन से कुछ फीस लेकर Internet connection की सहूलत फराहम करते हैं. ये हर वक्त Internet से connected रहते हैं. जो भी Internet से connect होना चाहे, वो अपने local Internet Service Provider के ज़रिये connect हो जाता है. और इस तरह पूरा Internet उसकी access में आ जाता है. जब आप अपने computer से Internet को connect करना चाहते हैं, तो इसके लिए ISP आपको username, password, access number फराहम करती हैं. जिसकी मदद से आप computer से Internet को connect कर सकते हैं. हमने Internet में इस्तमाल होने वाली basic terminologies के बारे में तो जान लिया. लेकिन इसको सीखने और काम शुरू करने से पहले, हम Internet को अपने computer से connect करना सीखते हैं. इसके लिए पहले हमें मालूम होना चाहिए कि Internet को connect करने के लिए कौन से hardware और software की जरूरत होती है. Internet को connect करने के लिए सबसे पहले एक अच्छे speed के computer की जरूरत होती है. इस computer के अंदर modem भी install होना चाहिए, जिसकी मदद से आप Internet को connect कर सकते हैं. एक बात आपको बताते चलें, कि आजकल Internet connect करने के लिए telephone line और modem के अलावा नितनाई तरीके इस्तमाल होते हैं. आईए उनके बारे में जान लें. ISDN Integrated Service Digital Network एक digital phone line है, जिससे ISP और इसके computer के दर्मियान data transfer करने की speed modem से ज्यादा है. आप घरों में जिस cable को television के साथ attach करते हैं, उसी cable से आप Internet को भी connect कर सकते हैं. और इसमें आपको telephone line की जरूरत नहीं होती. आप Direct Broadcast Satellite से भी Internet को connect कर सकते हैं. आज कल Internet connect करने के लिए DSL connection जानी Digital Subscriber Line connection भी इस्तमाल हो रहा है. ये एक बहुत high speed connection है, जिसमें आम telephone lines ही इस्तमाल होती हैं, लेकिन इसके बहुत जादा फाइदे हैं. इसके अलावा, mobile company भी आपको 3G, 4G Internet की सहूलत मोहिया करती हैं, जिसके जरीए आप mobile phone के साथ साथ अपने computer से भी तेज रफ़तार Internet से इस्तफ़ादा कर सकते हैं. Wi-Fi एक और जदीर technology है, जिसके तहट आप बगएर किसी cable के Internet से connect हो सकते हैं. Wi-Fi इस्तमाल करने के लिए, आपको wireless Internet की range में होना चाहिए. Web browser इस section में हम ये सीखेंगे कि Web browser क्या होता है और browse करने से क्या मुराद है. Browse का मतलब है किसी चीज को देखना, जैसे किसी magazine के सफाहत को पलटना और उसके अंदर देखना, दरसल browse करना है. इसी तरह जब बाजार में मुक्तलिफ लोग shops के बाहर नजर आने वाले चीजों को देख रहे होते हैं, तो वो दरसल browse कर रहे होते हैं. इसके अलावा, इस तरह कि जितने काम हैं, जैसे library cupboard में पड़ी कुई किताबों को देखना, TV में मुक्तलिफ channels को देखना वगेरा, ये सब दरसल browse करना है. बिलकुल इसी तरह जब हम इंटरनेट को इस्तमाल करते हुए मुक्तलिफ websites को देखते हैं, तो इसको भी browse करना कहते हैं. जिस तरह किसी audio cassette को स्टनने के लिए tape recorder की जरूरत होती है, या किसी video film को देखने के लिए VCR और TV की जरूरत होती है, इसी तरह किसी website को computer पर देखने के लिए web browser की जरूरत होती है. यानि, web browser एक ऐसा computer program है, जिसकी मदद से हम worldwide web की information को अपने computer में देख सकते हैं. हम यूँ भी कह सकते हैं, कि web browser ऐसे programs हैं, जिनकी मदद से हम web pages को explore कर सकते हैं. वेb browser बहुत से हैं, जैसे Internet Explorer, Google Chrome, Mozilla Firefox वगेरा, लेकिन हम Internet Explorer 11 को डिसकास करेंगे. इन सब browsers का बुन्यादी मकसद web pages को computer screen पर दिखाना है, लेकिन हर browser मुख्तलिफ features फ्राहम करता है. मसलन, ये Internet Explorer 11 का web browser है. इसमें इस वक्त आपको एक web page नजर आ रहा है, जिसमें text और images वगेरा शामिल हैं. इस web page के text data और images में links बने हुए हैं. चिन पर क्लिक करने से, इन links से जुड़ा page open हो जाएगा. वेब browser हमें और भी बहुत से features प्रोवाइड करता है. मसलन, बहुत से browsers में bookmark या favorites का feature होता है, जिसकी मदद से हम अपने पसंदीदा web pages को save भी कर सकते हैं. जब हम browser में मुख्तलिफ web pages को visit करते हैं, तो इन तमाम visit किये हुए pages का record history list में store हो जाता है. इनके अलावा और बहुत से features हम आगे आने वाले lessons में तफसील से देखेंगे. Internet Explorer 11 Taskbar से Internet Explorer के icon पर click करके, आप Internet Explorer को open कर सकते हैं. या फिर start menu पर click करें, फिर अपना mouse pointer all programs के उपर ले जाएं और फिर Internet Explorer के icon को click करें. अब हमारे सामने Internet Explorer 11 का browser open है. इसके basic components को तफसील से discuss करते हैं. सबसे उपर वाली strip को title bar कहते हैं. Title bar के right side पर minimize, restore और close के button होते हैं. इन पर click करके हम browser की window को minimize, maximize और close कर सकते हैं. Title bar के नीचे बने box को address bar कहते हैं. इसमें आपको currently web page का URL नजर आ रहा है. अगर आप इसको तब्दील करके किसी और web page को open करना चाहते हैं, तो इसके लिए आप address bar में URL को type भी कर सकते हैं. Address bar के साथ ये new tab है, जिसमें हम एक और web page को open कर सकते हैं. Address bar और new tab के सामने, दाइन तरफ ये तीन icons नजर आ रहे हैं. पहला icon home का है, तूसरा icon favorites का है, और तीसरा icon tools का है. इनकी तफसील हम आगे चल कर देखेंगे. Address bar की बादवाली स्ट्रिप को menu bar कहते हैं. इसमें वो तमाम options मौजूद हैं, जिनकी मदद से हम web pages को copy, save और close वगईरा कर सकते हैं. ये favorites bar है, इसकी मदद से आप toolbar से direct web pages को open कर सकते हैं. इसके बारे में मजीद तफसील हम आगे के lessons में सीखेंगे. इसमें आपको current web page के contents नज़र आते हैं, जिनमें text, images, graphics, colors, links वगईरा शामिल हैं. वेब address वेब साइट खोलते हैं. इंटरनेट पर हर साइट का address मुक्तलिफ होता है. आमतोर पर URL के दो हिस्से होते हैं. हम http colon front slash front slash www.vu.edu.pk को डिस्किस करते हैं. पहला हिस्सा http colon front slash front slash दूसरा हिस्सा www.vu.edu.pk पहला हिस्सा प्रोटोकोल के बारे में बताता है कि ये वेब साइट किस प्रोटोकोल को यूज़ करते हुए open होगी. आईए, अब हम इंटरनेट में इस्तेमाल होने वाले प्रोटोकॉल को समझते हैं. पहले हम प्रोटोकॉल को define करते हैं. एक कम्प्यूटर से जब कोई information दूसरे कम्प्यूटर पर exchange होती है, तो वो कुछ खास rules के तहट होती है. इन set rules को protocol कहते हैं. इंटरनेट में मुख्तलिफ किस्म के protocol इस्तेमाल होते हैं. जैसे FTP, TCP, IP, HTTP, HTTPS, वगेरा. पहले हम HTTP को समझते हैं. HTTP दरसल Hypertext Transfer Protocol का मुखफफ है. ये web server से web pages को transfer करने का protocol है. HTTP का बुन्यादी मकसद इन web pages को browser में दिखाना है, जिन में hyperlink बने होते हैं. जब हम किसी browser में कोई URL टाइप करते हैं, तो इसके शुरू में HTTP लिखा जाता है. इसका मतलब ये है कि web server से web pages को transfer करो, जिन में hypertext, hypermedia links वगेरा हों. HTTPS से मुराद, Hypertext Transfer Protocol सिक्योर है, जिसका बुन्यादी मकसद web server से web pages को transfer करने के साथ-साथ website की authentication भी है, ताके internet के जरिए दो computer के दर्मियान एक महफूज communication हो. FTP, File Transfer Protocol का मुखफ़ है. इस protocol को इस्तमाल करके हम files को server से access कर सकते हैं. जिस तरह HTTP की मदद से web server से web pages को transfer किया जाता है, इसी तरह FTP protocol की मदद से FTP server से file को transfer किया जाता है. FTP server, internet पर ऐसे computers होते हैं, जिन में मुख्तलिफ किसम की files को store किया जाता है. ये servers मुख्तलिफ departments जैसे colleges, universities वगएरा maintain करते हैं. FTP servers में कुछ files ऐसी भी होती हैं, जिन को copy करने के लिए पहले उनका खुफिया code बताना होता है. आप FTP server से मुख्तलिफ किसम की files को copy कर सकते हैं. मसलन, text file के जरिए, आप अखबार, magazine और documents वगएरा copy कर सकते हैं. दूसरा हिसा IP address या domain name होता है. domain क्या होती है? domain दरसल computers का group होता है, जिसमें computers एक दूसरे से information share करते हैं. और domain name भी आपके नाम जैसा ही किसी site का नाम है. जैसे आप लोगों को उनके नाम से बुलाते हैं, ऐसे ही हम site को उनके नाम से open करते हैं. IP address को अगर हम daily life में देखें, तो ये भी phone number के जैसा ही एक number है. यानि जैसे एक phone number किसी दूसरे person का नहीं हो सकता, ऐसे ही internet पर हर computer का IP address फर्क होता है. IP address कुछ इस तरहां का होता है. Numbers को याद करना मुश्किल होता है. इस problem को solve करने के लिए हम host masking कर लेते हैं. यहां हम host masking को understand करने के लिए mobile phone की example लेते हैं. जैसे हम किसी के number के साथ name set कर देते हैं, जैसे 01231234567 के साथ Ali लिख लिया. अब आपको number याद करने की जरूरत नहीं. आप mobile की address book से Ali name निकाल कर number dial कर सकते हैं. ऐसे ही बजाए इसके कि सारा IP address याद किया जाए, हम इस IP address की host masking कर लेते हैं. और virtual university के IP address की बजाए, सिर्फ host name यानी www.vu.edu.p के याद कर लेते हैं, जो के हमारे लिए याद करने में आसान होता है. डूमेन नेम में www है, जो के World Wide Web का मखफफ है. इसके बाद इस वेबसाइट को बनाने वाले के बारे में information होती है. जैसे .vu यानी ये वेबसाइट वर्जूल यूनिवरसिटी ने डिजाइन की है. इसके इलावा डूमेन नेम्स में BBC, CNN और याहू वगएरा होते हैं. डूमेन नेम में वो हिस्सा जिसमें तीन लेटर्स लिखे होते हैं, वो डूमेन की specification के बारे में बताते हैं. जैसे .org एक organization को जाहिर करता है, .edu एक तालीमी अधारे को, और .com एक commercial इदारे को जाहिर करता है. पास डूमेन नेम्स के आखर में दो लेटर्स की abbreviation भी होती है. ये किसे मुल्क का country code होता है, जैसे US for United States, UK for United Kingdom और PK for Pakistan वगएरा. इस वक्त आपको स्क्रीन पर कुछ मशूर वेबसाइट्स के URL नजर आ रहे हैं. इन में protocol और webpage के domain name labeled हैं. Home page जब हम web browser को start करते हैं, तो सबसे पहले हमें जो webpage नजर आता है, उसे homepage या start page कहते हैं. Home page दरसल किसी भी website का पहला page होता है. इसमें इस website को मजीद explore करने के links बने होते हैं. आईए, इस section में हम home page को देखना या तबदील करना सीखते हैं. इसके लिए पहले हम browser को start करते हैं, जिसका तरीका हम पहले ही सीख चुके हैं. आप देख रहे हैं कि हमें Google की website नजर आ रही है, यानि इस browser का home page Google को set किया गया है. अब हम इस page को तबदील करके, home page www.vu.edu.p के बनाना चाहते हैं. आईए, इसका तरीका सीखते हैं. सबसे पहले हम menu bar में से tools menu को open करते हैं. हमारे सामने ये list open हो गई है. हम internet options पर click करते हैं. हमें ये dialogue box नजर आ रहा है. यहां आपको general tab में home page के नीचे तीन buttons नजर आ रहे हैं. Use current, use default और use new tab. use current के button पर click करने से जो site खुली हो और आप देख रहे हैं हों, उस site का address home page के तौर पर set हो जाता है. use default के button से जो default page हो, set हो जाता है. यानि वो page home page के तौर पर set हो जाता है. और use new tab के button से home page blank पर set हो जाता है. यानि के कोई site या web page as home page नहीं रहता. इसी dialogue box के home page section के address box में हम VU का URL टाइप करते हैं. फिर OK के button को click करते हैं, लेकिन आप देख रहे हैं, screen पर कोई तबदीली नहीं हुई है. अब हम तबदील किये हुए home page को देखने के लिए पहले हम browser को close करते हैं, फिर उसके बाद दुबारा browser को open करते हैं. अब आप देख रहे हैं कि browser को दुबारा start करने से हमें Google की बजाए VU का web page नजर आ रहा है. यानि अब Google की बजाए VU.edu.pk home page बन गया है. लीजिए, हमने home page को तबदील करने का तरीका सीख लिया है. आप इसी तरीके के मताबक जिस page को home page बनाना चाहें, बना सकते हैं. New tab बाद उकात ऐसा होता है कि हम एक web page में काम कर रहे होते हैं और ये चाहते हैं कि इसे close किये बगएर किसी और web page को open करें. क्यानि एक वक्त में एक से ज्यादा pages को open करना चाहते हैं. जी जनाब, ब्राउजर हमें ये facility भी फरहाम करता है. इसके लिए New tab की option को इस्तमाल किया जाता है. आईए इसको सीखते हैं. इस वक्त आपको Google की website नजर आ रही है. इसके साथ साथ हम Virtual University की website को भी browse करना चाहते हैं. यानि एक वक्त में एक से ज्यादा web pages को open करना चाहते हैं. ऐसा करने के लिए हम Google की टैब के साथ इस छोटे से खाली हिस्से को जिसे New tab कहते हैं, क्लिक करते हैं. आप देख रहे हैं कि ऐसा करने से address bar खाली नजर आ रहा है. जानि अभी इसमें किसी website का URL नहीं लिखा गया. अब हम address bar में Virtual University का URL टाइप करते हैं और Enter की को दबाते हैं. आप देख रहे हैं कि हमने एक वक्त में एक से ज्यादा websites को open कह लिया है. Stop Refresh Button जब हम browser में मुक्तले web pages को देख रहे होते हैं, तो बहुत सी ऐसी situations होती हैं, जिनमें हम web pages को open होने से रोकना चाहते हैं. आईए इससे सीखते हैं. बाज उकात किसी web page को open होने में बहुत ज़्यादा time लग जाता है. ऐसी situation में हम इस web page को open होने से रोकना या stop करना चाहते हैं. ऐसा भी हो सकता है कि हमने गलती से किसी ऐसे link पर click कर दिया हो, जिस पर click नहीं करना था. ऐसी situation में भी हम आगे proceed नहीं करना चाहते, बलके इसी page को रोकना या stop करना चाहते हैं. या फिर जब कोई web page open हो रहा होता है और इसके contents नजराना शुरू होते हैं, तो हमें मेहसूस होता है कि हमें ये information नहीं चाहिए. जैसा कि इस वक्त आप देख रहे हैं कि Internet Explorer बीबीसी.डॉट कॉम के page को open कर रहा है. हम इसको open करने से रोकना चाहते हैं. इसके लिए हम address बार में बने cross के button जिसको stop button कहते हैं, पर click करते हैं. आप देख रहे हैं कि browser वेब पेज को open करने से रुख गया है और वोही cross का निशान अब एक circular arrow बन गया है. अब हम इसको refresh button कहते हैं. दरसल ये एक ही button किसी भी website को stop करने और उसे refresh करने का काम करता है. refresh करने से ये मुराद है कि अगर आपने एक webpage को काफी देर पहले open किया है और आप चाहते हैं कि इस page में की गई तबदीलियों को देखें, या अगर एक page सही तरह लोड नहीं हुआ और आप उसको reload करना चाहते हैं, लेकिन इसके लिए आपको address दुबारा type न करना पड़े, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं. इसके लिए हम address bar में मौजूद इस circular arrow जिसको refresh button कहते हैं, पर click करते हैं. तो देखिए, browser ने उस रुके हुए page को दुबारा load करना शुरू कर दिया है. जब हम किसी web page को refresh करते हैं, तो जो website open होती है, इसकी request दुबारा server को भीजी जाती है, और वो latest तबदीलियों के साथ आपको नजर आती है. आए इसको एक और मिसाल से सीखते हैं. इस वक्त आपको एक mail पेज open दिखाई दे रहा है. इसके inbox में चार messages पड़े हुए हैं. हमने इसको काफी देर पहले open किया था. अब हम ये देखना चाहते हैं कि इनके inbox में कोई तबदीली तो नहीं हुई. इसको देखने के लिए हम address bar में बने refresh के बटन को क्लिक करते हैं. आप देख रहे हैं कि इसके inbox में अब चार की बजाए 8 messages नजर आ रहे हैं. इस तरह से आप refresh बटन को इस्तमाल करके एक web page को latest तबदीलियों के साथ देख सकते हैं. जब आप browser को open करते हैं और उसमें मुक्तले websites को visit करते हैं तो उन visited sites का record ब्राउजर में save होता जाता है. ऐसा भी मुम्किन है कि आप उन visited sites के URLs को दुबारा access करें. हमारी visit की हुई site browser के history में save होती है. हम history को open करके visit sites को दुबारा देख सकते हैं. आईए इसको सीखते हैं. इस वक्त हमारे सामने internet explorer का browser open है. हम address bar के दाएं तरफ बने हुए favorites के icon पर जो के एक star की तरहा है click करते हैं. जैसे ही हम इस icon पर click करते हैं, आप देख रहे हैं कि एक window open हो गई है. इसमें तीन tabs हैं. हम history के tab पर click करते हैं. इसमें हमारे पास यह option है. हम चंद गुजश्चता हफ्तों या आज की दिन में visit की हुई websites के नामों की list देखें. मिसाल के तौर पर इस वक्त हम today को click करते हैं. आप देख रहे हैं कि हमारे सामने websites की list open हो गई है. यह आज की visited sites की list है. History list में जब हम किसी website पर click करते हैं, तो इसमें हमने जो web pages visit किये होते हैं, इन सब के URL नजर आते हैं. हम इन web pages पर click करके इनको दोबारा देख सकते हैं. History list को मजीद arranged form में देखने के लिए, हम view by date के साथ बने arrow button पर click करते हैं. इस list में हम view by date, view by site, view by most visited और view by order visited today की तरतीब से हम websites के URLs को देख सकते हैं. हम history list में दिनों की तादात को कम या ज्यादा भी कर सकते हैं. आएए इसको सीखते हैं. इसका तरीका ये है कि पहले हम tools menu को open करते हैं. फिर इसमें internet options पर click करते हैं. हमारे सामने ये dialogue box open हो गया है. हम इसके browsing history section में settings पर click करते हैं. अब हमारे सामने एक नई window आ गई है. हम इसके दूसरे tab यानि history पर click करते हैं. यहां से days to keep pages in history के सामने से value 5 को select करते हैं. फिर ok के button पर click करते हैं. deleting history of internet browsing. जब history list में websites के URL की तादाद बहुत ज्यादा हो जाए तो हम इन में से गेर जरूरी URLs को delete भी कर सकते हैं. आईए. इसका तरीका सीखते हैं. इस वक्त हमें browser की right side में history list नजर आ रही है. सबसे पहले इसमें हम उस link पर right click करते हैं जिसको हमने delete करना है. जो sub menu नजर आ रहा है. इसमें हम delete की option पर click करते हैं. अब हमें ये dialogue box नजर आ रहा है. इसमें हमने एक दफ़ा फिर confirm करना है कि क्या वाकई इसको delete करना चाहते हैं. हम yes पर click करते हैं. ये देखें. हमारा मतलूबा URL अब list ते delete हो गया है. हम history list के web pages को one by one delete करने के अलावा ऐसा भी कर सकते हैं कि history list में से तमाम websites के URL को खत्म कर दें. आईए इसे सीखते हैं. इसके लिए पहले हम tool menu को open करते हैं और इसमें internet option पर click करते हैं. इसके बाद हम general tab पर click करते हैं. फिर इसमें browsing history section में delete पर click करते हैं. हमारे सामने एक और window आ गई है जिसमें से हमने select करना है कि history में से कौन कौन सा data delete करना है. फिलहाल हम कोई तबदीली किये बगेर नीचे से delete का button प्रेस करते हैं. और browser अपनी history से record delete करना शुरू कर देता है. आप देख रहे हैं कि अब history की window में हमें कोई URL नज़र नहीं आ रहा. यानि history list delete हो गई है. Using help feature अगर आपको web browser के बारे में कुछ जानना हो तो आप application की help को use कर सकते हैं. इसे open करने के लिए या तो keyboard से F1 की key press करें और या फिर menu bar से help पर click करें और फिर internet explorer help पर click करें. Click करने से आपके सामने एक नई window open हो गई है. इसमें सारी information मौझूद है. browser के बारे में आप जो information लेना चाहें ले सकते हैं. Search help के box में आपको जिस चीज़ के बारे में information चाहिए हो लिखकर enter करें. तो आपको इसके बारे में काफी मालूमात हासिल होंगी. View Settings Internet Explorer की screen को मुख्तलिफ sizes में देखा जा सकता है. Internet Explorer की window की size को आप छोटा, बड़ा, minimize या full screen कर सकते हैं. आप cross के साथफ़ाले button restore को क्लिक करके screen को restore down कर सकते हैं और इसी button को दुबारा क्लिक करके आप इसे maximize कर सकते हैं. ये button जिस पर minus का निशान बना हुआ है, इस पर click करके आप अपना page minimize कर सकते हैं और task bar में मौजूद इस icon पर click करके दुबारा restore कर सकते हैं. अगर हम page का size अपनी मर्जी का करना चाहते हैं, तो हम पहले इसको restore down करते हैं. अब page के निचले corner पर mouse pointer ले जाते हैं और left mouse button को दबा कर रखते हुए mouse को drag करते हैं. अब अपनी मर्जी के size पर ले जाकर mouse को छोड़ देते हैं. यूं हम page का size अपनी मर्जी के मताबक कर सकते हैं. Modifying display toolbar तूल बार पर बार्स को लाया या गायब किया जा सकता है. ऐसा करने के लिए तूल बार पर यहां किसी जगह right click करें. अब जो list open हुई है, उसमें आप देख सकते हैं कि कुछ बार्स के सामने tick का निशान लगा हुआ है. इसका मतलब है ये बार्स पहले से ही menu bar में मौजूद हैं. जबके जिनके सामने tick का निशान नहीं, आप उनको तूल बार में ला सकते हैं. अब इस list से जो बार आप टूल बार में रखना चाहते हैं, इसे click कर दें. और पहले से मौजूद किसी बार को गाइब करना हो तो इसे एक बार और click कर दें. Display Settings अब हम किसी ब्राउजर के अंदर देखे जाने वाले वेब पेज की जूम सेटिंग और टेक्स साइज को तब्दील करना सीखते हैं. मसलन हम google.com को open करते हैं और इसके search box में पाकिस्तान लिखकर enter करते हैं. अब हम menu bar से view पर click कर रहे हैं. जो list open हुई है, उसमें mouse pointer को zoom के उपर लेकर जाते हैं. तो देखें, इसके आगे मजीद options आ गई हैं. हम इसमें से पहली option, zoom in पर click करते हैं. ये देखें, हमारा वेब पेज 25 फीसद मजीद बड़ा हो गया है. ये काम हम keyboard से control key key और फिर जमा के sign को दबाने से भी कर सकते हैं. इसी तरहा control key key और मनफी के sign को प्रेस करने से वेब पेज छोटा हो जाता है, जैसा के आप देख रहे हैं. इसी तरहा हम किसी भी website के ऊपर मौजूद text के size को भी बड़ा या छोटा कर सकते हैं. इसके लिए हम menu bar से दोबारा view पर click करते हैं. यहां से text size पर mouse pointer को ले कर जाते हैं. तो हमारे सामने एक नई list आ गई है. यहां से हम smallest से लेकर largest key option को select कर सकते हैं. जिससे हमारे text का size छोटा या बड़ा हो जाता है. जैसा के आप देख रहे हैं. closing the browser application. जब हम browser में अपने काम को खत्म कर लेते हैं, यानि मुख्तलिफ web pages को visit करना, search करना, news paper पढ़ना वगएरा, तो फिर हम browser को close कर लेते हैं. browser application को बंद करने के लिए, आप mouse की मदद से उपर दाएं कोने में cross के button पर click कर सकते हैं. या फिर keyboard की मदद से alt प्लस F4 की key को एक साथ दबाएं. अब आप देख रहे हैं कि आपका browser close हो गया है. Summary इस lesson में आपने सीखा कि internet service providers क्या है और इसका क्या काम है. वो program जिसमें हम web document या websites देखते हैं, उसे internet browser कहते हैं. browser को कैसे use किया जाता है, URL क्या होता है और इसके कितने हिस्से होते हैं. internet explorer 11 के मुक्तलिफ हिसे और इसके features को discuss किया. और browser की history और view settings के बारे में जाना. module 6 के इस हिसे में आप सीखेंगे कि web navigation कैसे की जाती है, web page के अंदर बने hyperlinks क्या होते हैं, bookmarks या favorites कैसे बनाए जा सकते हैं, web page को save और print करना भी सीखेंगे. introduction एक page या screen से दूसरे page या screen पर जाने के process को web navigation कहते हैं. आप जानते हैं कि जब हम computer को start करते हैं, तो हमारा बुनियादी मकसद मुक्तलिफ software को open करना और उनमें काम करना होता है. मसलन अगर हम typing करना चाहते हैं, तो उसका मतलूबा program पहले open करते हैं, फिर इसमें typing करते हैं. बिल्कुल इसी तरह, अगर हम internet के जिरिये मुक्तलिफ information को access करना चाहते हैं, तो पहले हम internet से connect होते हैं और browser को start करते हैं. फिर इसमें URL के जिरिये मुक्तलिफ websites को visit करते हैं. आईए इस section में ये सीखते हैं कि URL के जिरिये मुक्तलिफ websites को कैसे visit करते हैं. Opening Our Website इसका तरीका ये है कि पहले हमें उस website का URL मालूम होना चाहिए, जिसको visit करना है. याद रहे कि हम पिछले लेसन में बता चुके हैं कि किसी website के URL को browser के address bar में type करते हैं. इस वक्त हमारे सामने ये Internet Explorer 11 का browser open है. हम इस browser के address bar में ये URL टाइप करते हैं और फिर Enter की को दबाते हैं. ये देखें, जब वेब पेज मुकमल तोर पर open हो गया, तो हमें browser में इस तरह से नजर आ रहा है. Backward, Forward इस section में हम browser में backward और forward मूव करना सीखेंगे. लेगिन पहले हम एक मिसाल के जिरिये ये सीखेंगे कि backward और forward से क्या मुराद है. जब हम एक किताब को पढ़ते हैं और हम उसके अगले या पिछले सफाहत पर बहुत आसानी से जा सकते हैं, इसके लिए हम इस किताब के सफाहत को आगे या पीछे पलटते हैं. बिलकुल उसी तरह हम एक ब्राउजर में मुक्तलिफ साइट्स को विजिट करते हैं, तो हम अगली या पिछली वेब साइट्स पर backward या forward बटन के जिरिये जा सकते हैं. आईए, अब हम ब्राउजर में backward मूफ करना सीखते हैं. आपको इस वक्त इंटरनेट एक्स्प्लोरर का ब्राउजर नजर आ रहा है. आप देख रहे हैं कि एड्रिस बार के साथ बाईं तरफ, बैक और फावर्ड के बटन का कलर टिम है. यानि, अभी हम इनको इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि हमने अभी किसी वेबसाइट को विजिट नहीं किया. ये बटन उस वक्त इस्तेमाल होंगे, जब हम एक से ज्यादा वेबसाइट को विजिट करेंगे. लहाज़ा आएए, सबसे पहले हम विर्चुल उनिवर्सिटी की वेबसाइट को ओपन करते हैं. विर्चुल उनिवर्सिटी की वेबसाइट को ओपन करने के बाद हम एड्रेस बार में www.hec.gov.pk को टाइप करते हैं और एंटर प्रेस करते हैं. हमारे सामने Higher Education Commission की वेबसाइट खुल गई है. अब हम यहाँ से जीमेल की वेबसाइट को ओपन करते हैं. इसके लिए दुबारा एड्रेस बार में www.gmail.com टाइप करके एंटर को प्रेस करते हैं. और ये देखें, जीमेल की वेबसाइट ओपन हो गई है. यानि हमने इस सेशन में Virtual University, HEC, फिर जीमेल की साइट को विजिट किया है. आप देख रहे हैं कि इस वक्त हमें जीमेल का वेब पेज नजर आ रहा है. आप ये भी देख रहे हैं कि Back का बटन अब नुमाया हो गया है. लेकिन Forward का बटन अभी भी Dim है. Forward का बटन उस वक्त एकसेस हो सकेगा जब हम Back बटन को इस्तमाल करेंगे. लिहाज़ा हम Back बटन पर क्लिक करते हैं. आप देख रहे हैं कि हमें अब HEC का पेज नजर आ रहा है, जिसको हमने जीमेल से पहले विजिट किया था. आपने ये भी नोट किया होगा कि अब Forward का बटन नुमाया हो गया है. आएए, अब Forward के बटन पर क्लिक करते हैं. ये देखें, जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं, तो हमें अगला पेज यानी जीमेल डॉट कॉम नजर आ रहा है. हमने Forward और Back के बटन्स को इस्तेमाल तो कर लिया है. अब हम ये चाहते हैं कि यहां से हम Direct Virtual University के पेज़ पर चले जाएं. ऐसा करने के लिए हम Address Bar में बने इस चोटे से एरो पर क्लिक करते हैं. ये देखें, अब हमें इस लिस्ट में विजिट किये हुए पेज़ के लिस्ट नजर आ रही है. हम यहां से Direct किसी पेज़ पर जाने के लिए किसी URL पर क्लिक कर सकते हैं. इस वक्त हम Virtual University पर क्लिक करते हैं. आप देख रहे हैं कि अब हमें Virtual University का पेज़ नजर आ रहा है. इसी तरह अब हम यहां से Direct आखरी विजिट किये हुए पेज़ जीमेल पर जाना चाहते हैं. इसके लिए हम दोबारा इस arrow को क्लिक करते हैं. फिर इस लिस्ट में से जीमेल डॉट कॉम पर क्लिक करते हैं. अब आपको स्क्रीन पर जीमेल का पेज़ नजर आ रहा है. आप Forward, Back और Home पेज़ पर जाने के लिए View Menu की Go To Option भी इस्तेमाल कर सकते हैं. Go To Menu के लास्ट में आपको Visited Web Pages के नाम दिखाई दे रहे हैं. आप इन में से किसी पर क्लिक करके मतलूबा वेब पेज़ पर डारेक्ट भी जा सकते हैं. इसके अलावा आप Keyboard की Alt प्लस Left Arrow की को प्रेस करके Back और Keyboard की Alt प्लस Right Arrow की को प्रेस करके Forward में जा सकते हैं. और Home पेज़ पर जाने के लिए Alt प्लस Home की Keys को प्रेस करें. Hypertext Link Hypertext की टर्म को सबसे पहले टेड निलसन ने अपनी किताब में डिफाइन किया. इसके मुताबिक Hypertext एक Non-Sequential Writing है यानि इसमें Text को एक Sequence या तर्तीब से नहीं लिखा जाता, बलखे इसमें Information को एक Non-Sequential Order में प्रेसेंट किया जाता है. इसमें एक पेज दूसरे बहुत से Pages से Connected होता है. इन Non-Sequential Pages को आपस में Connect करने के लिए Links Create किया जाते हैं. इसमें Links एक पेज के Word, Picture या किसी भी Object पर Selectable Connection होते हैं. जब इन पर Mouse से क्लिक किया जाता है, तो इस Links से Connected Page ओपन हो जाता है. ऐसे Links को Hypertext Links कहा जाता है. यानि Hypertext Links किसी वेब पेज के ऐसे Elements होते हैं, जिन पर क्लिक किया जाता है, तो वो किसी और वेब पेज या वेब साइट पर ले जाते हैं. जब Pictures, Graphics, Audio और Video और वीडियो वगेरा पर Links बनाए जाएं, तो इसको Hyperlinks के इलावा Hypermedia Links भी कहा जाता है. जब आप वेब पेजिस को विजिट करते हैं, तो इन में मुख्तलिफ किसम के Hyperlinks बने होते हैं. बाज Links Underline होते हैं. बाज का Color डिफरेंट होता है. इन Links में एक चीज़ कॉमन है. वो ये, कि जब किसी Link पर Mouse Pointer को ले जाते हैं, तो Mouse Pointer की Shape तबदील हो जाती है. आइए इसको एक मिसाल से सीखते हैं. आपको इस वक्त ये तीन पिक्चर्स नजर आ रही हैं. आइए, इन पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि इन में से कौन सी पिक्चर Hyperlink है. ये देखें, जब हम Mouse Pointer को पहली पिक्चर पर ले गए हैं, तो Mouse Pointer की Shape तबदील नहीं हुई, यानि ये Hyperlink नहीं है. इसी तरहां जब हम Mouse Pointer को दूसरी पिक्चर पर ले गए, तो भी Mouse Pointer की Shape तबदील नहीं हुई. यानि ये भी Hyperlink नहीं है. लेकिन आप देख रहे हैं कि जब हम Mouse Pointer को तीसरी पिक्चर पर ले गए हैं, तो Mouse Pointer की शेप तब्दील हो गई है, यानि ये Hyperlink है, इस पर क्लिक करने से एक और पेज ओपन हो गया है ज्यादता लिंक्स हमें किसी वेब पेज पर ले जाते हैं, ताहम बाज ऐसे लिंक्स भी होते हैं जिनको जब activate किया जाए तो वो किसी फाइल को डाउनलोड करते हैं कुछ ऐसे लिंक्स भी होते हैं जिनको क्लिक करने से कोई multimedia फाइल प्ले होती है, जिसमें online, music, video वगएरा शामिल है किसी भी वेब पेज में तीन तरह के लिंक्स होते हैं, as text, as image maps, as picture टेक्स पर लिंक दिखाने के लिए इनको highlight किया जाता है और इनका रंग भी मुख्तलिफ होता है, मसलन, इस वेब पेज में ये text links हैं पाज उकात, कोई picture भी लिंक के तौर पर इस्तमाल होती है, मसलन, इस वेब पेज में ये picture links हैं, जब इन पर क्लिक किया जाएगा, तो relevant page open होगा Image map एक single picture होती है, लेकिन इसमें एक से ज्यादा links बने होते हैं इस पर क्लिक करके हम इस image से connected मुख्तलिफ links को open कर सकते हैं जब हम browser में किसी link को activate करते हैं, तो इस link से connected page ज्यादा तर इसी window में open होता है लेकिन ऐसा भी मुम्किन है कि किसी link को एक नई window में activate करें, आईए इसे सीखते हैं इस वक्त हमने browser में Wikipedia का page open किया है हम इसके feature content से connected page को एक नई window में open करते हैं इसके लिए पहले हम mouse pointer को बाएं तरफ मौझूद feature content के link पर ले जाते हैं, फिर इस पर right click करते हैं अब हम open in new window पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि feature content का page एक नई window में open हो गया है इसके इलावा ये भी पता चल रहा है कि Wikipedia का main page भी open है इसके इलावा अगर आप एक ही window में इस link को open करना चाहते हैं, तो इस link पर right click करें और open in new tab की option पर click करें ये देखें, feature article का page पहले वाली tab के साथ दूसरी tab में open हो गया है इस से same window ही में एक और tab का इजाफा हो जाता है और navigation बहुत ज्यादा आसान हो जाती है, जैसा कि आप देख रहे हैं जब हम किसी किताब को पढ़ते हैं और किसी खास page को याद रखना हो तो उसके लिए हम उस page पर bookmark लगाते हैं इस से ये फाइदा होता है कि दूसरी दफ़ा उस page को देखने के लिए हमें पूरी किताब को नहीं खूलना पड़ता बलके bookmark के जरिये direct उस page पर चले जाते हैं बिलकुल उसी तरह जब हम internet को इस्तमाल करते हैं और मुख्तलिफ websites को विजिट करते हैं तो बहुत सी ऐसी websites होती हैं जो हमें पसंद आती हैं और हम उन websites को विजिट करना चाहते हैं ऐसा करने के लिए किताब की bookmark की थरह ब्राउजर भी हमें ये सहूलत मुहाया करते हैं कि हम अपने पसंदीदा web pages की list का record रखें ताके उन pages को दुबारा open करने में असानी हो कुछ web browsers में इनका नाम bookmarks है और कुछ में इनको favorites कहा जाता है मसलन Netscape और Google Chrome के navigator में उनको bookmark कहा जाता है और Internet Explorer के browser में इनको favorites कहा जाता है इस module में हम इन web pages के लिए favorites की term इस्तमाल करेंगे आए सबसे पहले ये सीखते हैं कि किसी web page को favorites की list में कैसे add करते हैं सबसे पहले हम browser को open करते हैं फिर इसमें उस page को open करते हैं जिसको हमने favorite बनाना है हम virtual university की website को favorites की list में add करना चाहते हैं लेहाजा पहले virtual university की site को browser में open करते हैं इसके बाद हम menu bar से favorites को click करते हैं और हमारे सामने जो menu open हुआ है उसमे add to favorites पर click करते हैं अब हमें ये dialogue box नज़र आ रहा है हम इसमें name के box में virtual university of Pakistan में off Pakistan को delete करते हैं यानि favorites की list में हम इसका नाम virtual university रखना चाहते हैं इसके बाद हम add के button को press करते हैं लीजिए हमने favorites की list में एक website add कर ली है आएगे अब हम ये देखते हैं कि क्या वाकई favorites की list में website add हुई है या नहीं इसको चेक करने के लिए हम favorites के menu को दुबारा open करते हैं इसके last में देखने से ये पता चल रहा है कि virtual university की website favorites की list में add हो गई है आए हम ये देखते हैं कि अगर हम browser को close करके दुबारा open करें तो favorites की list में add की गई websites save होती हैं या नहीं इसके लिए हम पहले browser को close करते हैं फिर हम बताएगे तरीके के मताबिक browser को दुबारा open करते हैं फिर हम menu bar में से favorites के menu को open करते हैं आप देख रहे हैं कि इसमें virtual university का webpage saved है हमने favorites की list में web pages add करना तो सीख लिया है आईए अब हम ये सीखते हैं कि favorites की list में web pages की तादाद बहुत ज्यादा हो जाए तो इसको organize कैसे करते हैं इस section में favorites की list को organize करने के लिए हम folder create करने का तरीका सीखते हैं इसके लिए सबसे पहले हम favorites के menu को open करते हैं फिर इसकी option organize favorites पर click करते हैं हमारे सामने ये dialogue box open हो गया है इसमें नए folder को create करने के लिए हम new folder को click करते हैं ये देखें, new folder के नाम से एक icon इस dialogue box की main window में फॉरण create हो गया है इसको आप अपनी मर्जी से कोई भी नाम दे सकते हैं हम इसमें folder के नाम के लिए fv page list type करते हैं फिर हम enter key को press करते हैं आप देख रहे हैं कि fv page list के नाम से एक folder create हो गया है आखिर में हम close के button पर click करते हैं लीजिए, हमने नया folder तो create कर लिया है आएए, इसमें web pages add करना सीखते हैं इस वक्त हमने yahoo.com का page open किया हुआ है इसको हम favorites के fv page list के folder में save करना चाहते हैं ऐसा करने के लिए हम favorites के menu को open करते हैं फिर इस menu की पहली option add to favorites पर click करते हैं हमारे सामने ये dialogue box open हो गया है इसमें name के साथ बने box में जो web page open है उसका नाम यानि yahoo लिखा हुआ नज़र आ रहा है इसके बाद हम create in की window में fv page list के folder पर click करते हैं इसके बाद हम add के button को click करते हैं लीजिए yahoo का web page favorites में add हो गया है इसको confirm करने के लिए हम favorites के menu को दुबारा खोलते हैं लेकिन ये क्या yahoo का page तो इस menu में कहीं नज़र नहीं आ रहा है अलबता fv page list के folder के साथ एक arrow नज़र आ रहा है आईए इस पर mouse pointer लेकर जाते हैं जैसे ही हम mouse pointer को fv page list के folder पर ले गए हैं आप देख रहे हैं कि इसके sub menu में yahoo का shortcut icon नज़र आ रहा है ये इस बज़ा से है क्योंकि हमने yahoo को fv page list के folder में add किया था लहाज़ा वो हमें अलहदा से नज़र नहीं आया हम इसको click करके बहुत आसानी से इन web pages को open कर सकते हैं delete favorites जब हमें favorites की list में से कुछ web pages की जरूरत नहीं रहती तो ऐसा भी मुम्किन है कि हम falto और गेर ज़रूरी favorites और folders को जब चाहें delete भी कर सकते हैं आएए इसको सीखते हैं इस वक्त हमने internet explorer के browser को open किया हुआ है इसमें हम पहले favorites के menu को open करते हैं और फिर इसमे organize favorites पर click करते हैं हमारे सामने organize favorites का dialogue box open हो गया है हमें इसमें जो window नजर आ रही है इसमें से हमने पहले वो page select करना है जिसको delete करना है हम यहां से virtual university को select करते हैं इसके बाद इन चार buttons में से delete के button पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि VU का web page favorite की list में से delete हो गया है और अब नजर नहीं आ रहा इसी तरह हम web page को delete करने के बाद FV page list को भी delete कर सकते हैं इसके लिए हम FV page list के folder को select करते हैं फिर delete की option पर click करते हैं हमें यह message नजर आ रहा है इसका मतलब है कि वाकई हम favorites के folder और उसके अंदर saved web pages को delete करना चाहते हैं अब हम अगर delete या yes के button को press कर दें तो folder delete हो जाएगा लेकिन फिलहाल हम इसको delete नहीं करते हम organized favorites के dialogue box को close करने के लिए close के button को click करते हैं favorite bar favorites के साथ आप जबर्दस काम यह कर सकते हैं कि अपने आम यह बहुत ज़्यादा इस्तमाल होने वाले web pages को menu bar के इलावा नई बार में देख सकते हैं ताकि किसी भी website को बहासानी single click से open कर सकें ऐसी बार को favorite bar कहते हैं यानि आप अपने favorites को अपने browser के tool bar में दिखाने के लिए उनके shortcut create कर सकते हैं इसका यह फाइदा होगा कि आप जैसी ही उन icons पर click करेंगे तो आपके सामने वो web page फॉरण open हो जाएगा आईए इसे सीखते हैं आप favorite web pages के shortcut icons तमाम browsers में create कर सकते हैं हम इस वक्त Internet Explorer 11 के browser को इस्तमाल करेंगे सबसे पहले हम favorite bar को अपनी tool bar में लाने के लिए view पर click करते हैं अब अपने mouse pointer को tool bar के उपर लाते हैं अब जो list open हुई है उसमें से favorite bar पर click करते हैं तो ये देखें अब हमें tool bar में favorite bar भी नजर आ रही है इस वक्त हमने virtual university की website को open किया हुआ है आईए इसको links के favorite bar में add करते हैं इस दफ़ा हम favorites के menu को open करते हैं फिर इसमे add to favorite bar की option पर click करते हैं अब आप देख रहे हैं कि favorite bar में वी यू के shortcut का भी इजाफा हो गया है यानि हम वी यू की website को favorite bar से भी open कर सकते हैं हम favorites की list को organize folder के dialogue box में देखने के इलावा ऐसा भी कर सकते हैं कि उन्हें browser की screen में left side पर देख सकें आईए इसे सीखते हैं इस वक्त आपके सामने favorites का icon नजर आ रहा है आईए इस पर click करते हैं और देखते हैं कि इसका क्या मतलब है ये देखें जैसे ही हम इस पर click करते हैं तो हमें एक window नजर आ रही है इसे explorer bar कहते हैं इस वक्त explorer bar की heading में add to favorites लिखा हुआ है और नीचे favorites की tab में web pages की list नजर आ रही है हम यहां से भी favorite web pages को add और organize कर सकते हैं लेकिन इसे पहले हम इस explorer bar को मुस्तकिल तौर पर यहां set करते हैं इसके लिए हम यहां इस icon पर click करते हैं तो देखिए ये बार screen के अंदर ही set हो गई है और screen अब दो हिस्सों में तक्सीम हो गई है दाएं हिस्से में website के content नजर आ रहे हैं जबके बाइं तरफ explorer bar नजर आ रही है हम mouse arrow की मदद से इस screen के area को कम या ज्यादा कर सकते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं अगर हम यहां से किसी page के icon पर click करते हैं तो वो page open हो जाएगा मसलन हम इस folder पर click करते हैं फिर इसके बाद इस web page के icon पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि अब हमें उस web page के contents नजर आ रहे हैं जिस पर हमने click किया था इस explorer bar को close करने के लिए हम add to favorites की headings के साथ बने cross के button पर click करते हैं duplicating web page data इस section में हम web pages के text, image, data वगेरा को duplicate करना सीखते हैं duplicate का मतलब होता है किसी same information को एक से ज्यादा जगा पर देखना जिस तरह Microsoft Word में हम copy और paste की option से एक information को एक से ज्यादा जगों पर देखते हैं बिलकुल उसी तरह हम web page के text, data, image या URL को किसी भी program, मसलन Word या Excel में duplicate कर सकते हैं सबसे पहले हम यह सीखते हैं कि अगर हमें web page का text data किसी और document में duplicate करना हो तो वो कैसे करते हैं बास उकात हम किसी topic के बारे में notes बना रहे होते हैं या किसी topic को present करने के लिए उससे related information ढूंड रहे होते हैं अगर यह information हमें किसी web page में से मिल जाती है तो हम यह चाहते हैं कि हम इस information को web page से अपने document में copy कर लें आएए इसका तरीका सीखते हैं इस वक्त हमें यह web page नजर आ रहा है हम इसके data को copy करके Microsoft Word में paste करना चाहते हैं इसका तरीका यह है कि सबसे पहले हम इस web page के text data को copy करने के लिए mouse की मदद से इसे select करते हैं फिर हम edit menu को open करते हैं इसमें से copy की option को select करते हैं लीजिए हमारा selected text clipboard में save हो गया है इसके बाद हम target location के बारे में बताते हैं यानि हम यह बताते हैं कि इस data को कहां duplicate करना है इसके लिए पहले हम Microsoft Word को open करते हैं अब हमें Word की screen नजर आ रही है इसमें हम home की tab से paste की option पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि web page का selected data Microsoft Word में कितनी आसानी से copy हो गया है Saving web page image जिस तरह हमने web page के text data को एक जगा से दूसरी जगा copy किया बिल्कुल इसी तरह हम web pages के images को भी copy और paste कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले हम अपने मतलूबा page को open करते हैं इसके बाद इस image पर mouse से right click करते हैं जिसको copy करना है और sub menu में से copy की option पर click करते हैं Copy की option पर click करने से selected image अब clipboard में save हो गया है अब हमें पहले की तरह इस image को document में paste करना है इसके लिए हम फिर से paste की option पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि हमने web page की image को एक document में copy और paste कर लिया है Saving as a file हमने एक web page के text और images को एक document में paste करना तो सीख लिया है आईए, अब हम ये देखते हैं कि किसी web page की graphics या images को एक file की सूरत में कैसे save करते हैं इसका तरीका ये है कि सबसे पहले हम browser start करने के बाद अपने मतलूबा web page को open करते हैं हम इस image को file में save करना चाहते हैं इसके लिए हम इस image पर right click करते हैं हमारे सामने ये sub menu open हो गया है इसमें से हम save picture as की option पर click करते हैं अब हमें ये dialogue box नजर आ रहा है यहां हम बाएं तरफ navigation pan से इसको save करने की location को select करते हैं इसके लिए हम pictures के folder को select कर रहे हैं अब file name के सामने इसका नाम type करते हैं इसके बाद save as type के सामने जो format selected है हम इसको ऐसे ही रहने देते हैं और फिर save के button को press कर देते हैं हमने graphic image को save तो कर लिया है अब हम इस file को open करके देखते हैं इसके लिए पहले हम picture folder को open करते हैं इस folder में अपनी मतलूबा file पर double click करते हैं तो ये देखें, वोही picture अब हमारे सामने open हो गई है इस section में हम मुख्तलिफ files को download करना सीखते हैं Download से मुराद एक remote computer के data को अपने computer में transfer करना है या internet के जरिये किसी file को अपने computer में transfer करना है आईए, सबसे पहले किसी text file को अपने computer में download करना सीखते हैं इसके लिए पहले हम इस website को open करते हैं जिससे हमने file को download करना है website को open करने के बाद हम इस file पर right click करते हैं जिसको हमने download करना है हमें ये menu दिखाई दे रहा है इसमें से हम save target as की option पर click करते हैं जिससे हमारे सामने ये dialogue box open हो गया है हम इसमें से कोई file name type करते हैं इसके बाद बाएं तरफ से document का folder select करते हैं फिर हम save के button पर click करते हैं इस तरह से हम किसी audio या video file को भी download कर सकते हैं saving a complete web page अगर आप किसी website को offline देखना चाहते हैं यानि कि अगर आप internet से connected नहीं हैं और आप virtual university की site देखना चाहते हैं तो आपको virtual university के web page को save करना होगा इसके लिए menu bar में file पर click करें और फिर save as पर click करें अब आप एक save web page का dialogue box देख रहे हैं इसमें file name के सामने file का नाम दें और जहां आप इस file को save करना चाहते हैं इसका path दें और अब save का button दबाएं यूँ आपका page save हो गया अब आप कभी भी इस page को देख सकते हैं प्रिंटिंग web page आएए इस section में हम web pages को print करना सीखते हैं जब हम web pages को print करते हैं तो हमें कुछ मसायल का सामना करना पड़ता है आएए पहले इनको discuss करते हैं बाज web pages ऐसे होते हैं जिनकी width एक सफ़े की width से ज्यादा होती है ऐसे pages को print किया जाए तो पूरा web page print नहीं होता इस तरह के web pages को print करने का तरीका ये है कि पहले इन web pages को हम save करते हैं और फिर इनको print करते हैं इसके अलावा simple printing में web pages का color data black and white नज़र आता है इसकी वज़ा से इन pages का मकसद वाज़ नहीं होता उसका हल ये है कि इन web pages का color print लिया जाए आपको इस वगद एक web page नज़र आ रहा है आए इसको print करना सीखते हैं सबसे पहले हम file menu को open करते हैं और इसमें page setup की option पर click करते हैं ये देखें हमारे सामने page setup का dialogue box open हो गया है इसमें पहला section paper option का है हम page size की drop down list को open करके इस list में से मतलूबा paper size को select कर सकते हैं इसमें पहले से ही letter size selected है हम इसी को select रहने देते हैं इसके नीचे दो और options हैं इसमें हम web page को portrait या landscape style में print कर सकते हैं इसके दाएं तरफ margins के section में हम page के right, left, top, bottom, margins को set कर सकते हैं इसी dialogue box से हम web pages के header और footer भी set कर सकते हैं header हमें web page के top पर नज़र आता है और footer हमें हर page के bottom पर नज़र आता है हम web pages के header और footer में title, URL, page number और date की option select कर सकते हैं इसके नीचे change font का button है जिस पर click करके हम font, font style, size और color को तबदील कर सकते हैं फिलहाल हम इसे cancel करके OK का button प्रेस करते हैं वेb page का direct print लेने से पहले बेहतर है के इनका preview कर लिया जाए प्रिंट प्रिव्यू की option से हम web page को print करने से पहले देख सकते हैं कि वो page पर किस तरह से नज़र आएगा आए एक web page को print preview mode में देखना सीखते हैं इसका तरीका ये है कि पहले हम file menu को open करते हैं फिर इसमें print preview की option पर click करते हैं हमें web page अब print preview mode में नज़र आ रहा है हम इस mode में रहते हुए web page की printing option में कोई तबदीली नहीं कर सकते अलबता टूल बार के जरीए यहां से print का view तबदील करके देख सकते हैं कि print किस तरह का आएगा इसके इलावा नीचे इन buttons के जरीए अगले या पिछले web pages को देख सकते हैं print preview से वापैस normal mode में आने के लिए हम cross के button पर click करते हैं अब इस web page को print करने के लिए पहले हम file menu पर click करते हैं फिर इसमें से print की option पर click करते हैं सबसे पहले select printer का section है यहां हमें वो printer नज़र आ रहा है जो हमारे computer से attached है हम इसी को selected रहने देते हैं अगला section इसमें page range का है इस वक्त इसमें all की option मुन्तखिब है यानि इस वक्त अगर print लिया जाएगा तो तमाम pages का print निकलेगा page range में अगली option selected की है इसकी मदद से हम web page के selected portion को print कर सकते हैं current page की option से सिर्फ वो page print होता है जो उस वक्त screen पर नजर आ रहा होता है ये option उस वक्त काम करती है जब web page में एक से ज्यादा pages हो हम pages की option में कुछ खास pages को print कर सकते हैं लेकिन हम सिर्फ पहले page को print करना चाहते हैं इसके लिए हम यहाँ box में number 1 को type करते हैं इसे dialogue box में एक section number of copies का भी है यहां से हम web pages की एक से ज्यादा copies print कर सकते हैं number of copies को हम up और down arrow को click करके define कर सकते हैं लीजिए अब हम web pages का print out लेने के लिए इसी dialogue box में से print की option पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि जैसे ही हमने print पर click किया है web page हमारे computer के साथ attached printer पर print हो रहा है और ये उस web page के पहले page का print out हमें मिल गया है summary इस lesson में आपने सीखा कि एक page या screen से दूसरे page या screen पर जाने के process को web navigation कहते हैं और आपने ये भी सीखा कि navigation कैसे होती है यानि एक page से कैसे दूसरे page पर जाया जाता है किसी web page को किस तरह bookmark किया जाता है और favorites को कैसे organize करते हैं एक web page के text, picture या पूरे website को save करने का तरीका भी सीखा Search Engines Objectives इस lesson में हम पढ़ेंगे कि search engines कैसे काम करते हैं अपनी search को किस तरह से refine और मजीद narrow किया जा सकता है और boolean operators को कैसे इस्तमाल करना है Introduction इस section में हम browser के एक बहुत एहम feature search engine को तफसील से discuss करते हैं सबसे पहले हम ये देखते हैं कि search engines क्या होते हैं जैसा कि नाम से जाहिर है, search से मुराद ढूनना है पहले हम search term को एक मिसाल से समझते हैं जब एकलमारी में बहुत से किताबें पढ़ी हों और उन में से किसी खास किताब को ढूनना हो तो हम पूरी list को देखते हैं और अपनी मतूबा किताब को तलाश करते हैं बिल्कुल इसी तरह जब हम इंटरनेट में किसी खास topic की information को देखना चाहते हैं तो हम उस topic का नाम बताते हैं इंटरनेट भी एक खास तरीका एकार से इस topic से related information को search करके screen पर दिखाता है वो खास तरीका एकार क्या है? आईए, इसे सीखते हैं वर्ल्ट वाइड वेब में इतनी ज़्यादा तादाद में website हैं कि इनकी total तादाद के बारे में बताना एक नाममकिन काम है इन website में किसी खास topic की website को ढूणना एक बहुत ही मुश्किल काम है इस situation में तो ऐसा लगता है कि जिस topic की website हम ढूणना चाहते हैं वो कभी तलाश नहीं कर सकेंगे लेकिन घबरा ये नहीं, इंटरनेट में इस मसले का भी हल है इंटरनेट में कुछ ऐसी websites भी मौजूद हैं जिनकी मदद से हम किसी भी खास information को बहुत जल्दी और आसानी से ढूण सकते हैं इन websites को search engines कहते हैं मसलन, Bing, Google और Yahoo वगेरा जैसा कि शुरू के lessons में हमने आपको बताया था कि search engines ऐसे program हैं जो web pages का तद्जिया करते हैं और इन में शामिल information का record रखते हैं फिर जब हम किसी search engine में कोई gloves या जुमिला एंटर करते हैं तो इस love से मिलते जुलते नामों वाले web pages की फहरिस्ट हमारे सामने आ जाती है इसका तरीका ये है कि सबसे पहले search engine एक software को इस्तमाल करके internet पर मुख्तलिफ web pages को देखता है इन softwares में spider, web crawler या कोई और software इस्तमाल होता है search engine को इस्तमाल करने से web pages की जो फहरिस्ट हमें फराहम की जाती है इसके लिए एक program spider इस्तमाल होता है इस program को spider इसलिए कहते हैं क्योंकि ये एक वक्त में बहुत सी web sites को विजिट करता है spider मुख्तलिफ web server को विजिट करता है और इसमें से मुख्तलिफ web sites की URL को एक central depository में store करता है इस depository को search engine की database या index कहते है इसके बाद जब हम search engine में कोई topic तलाश करने का कहते हैं तो spider इस database में से हमारे मतलूबा web pages को निकाल करके दिखाता है एक जरूरी बात note कर लें कि spider software इस तरह से program होते हैं कि वो खास अरसे के बाद web server को विजिट करते रहते हैं और नई और updated websites को database में store करते रहते हैं Using search engine हमने search engine का मकसद तो जान लिया है आईए अब हम किसी search engine को इस्तेमाल करने का तरीका सीखते हैं हम इस वक बहुत इस्तेमाल होने वाले search engine Google को open करते हैं इसका तरीका ये है कि पहले हम browser को start करते हैं इसके बाद हमें अपने मतलूबा search engine को open करना है लेकिन इसके लिए जरूरी है कि किसी भी search engine में काम करने के लिए हमें उसका URL मालूम होना चाहिए हम इस वक ब्राउजर के address बार में www.google.com का URL टाइप करते हैं आप देख रहे हैं कि हमारे सामने Google का पेज ओपन हो गया है इसमें हमें जो खाली बाक्स नजर आ रहा है इसे search बाक्स कहते हैं हमने इसमें ढूनने वाले लफ़ को टाइप करना है मसलन हम इस बाक्स में फूड का लफ़ टाइप करते हैं यानि हमें फूड के बारे में बनी हुई वेब साइट को विजिट करना है ये लफ़ लिखने के बाद हम कीबोर्ट से एंटर की की को दबाते हैं हमें ये स्क्रीन अजर आ रही है इस पेज के टॉप पर देखने से ये पता चल रहा है कि सर्च के रिजल्ट्स में टोटल इतनी वेब साइट फूड के बारे में मिली हैं और साथ ही ब्रेकेट में टाइम लिखा हुआ है जिससे ये पता चलता है कि सर्च एंजिन को ये रिजल्स धूनने में कितना टाइम लगा. आप ये भी देख रहे हैं कि हमें हर हाइपर लिंक में फूड का लफ्स प्रॉमिनेंट और बोल्ड नजर आ रहा है. आपने एक बात नोट की होगी, कि स्क्रीन पर तो हमें थोड़े से लिंक्स नजर आ रहे हैं, जबके टोटल रिजल्स तो बहुत ज़ादा हैं. ये दरसल पहला पेज है, और शुरू में देखने से ये भी पता चल रहा है, कि हमें इस वक्त टोटल में से सिर्फ चंद रिजल्स नजर आ रहे हैं. अगले पेज़ पर जाने के लिए हम इस पेज़ के लास्ट में नमबर टू के लिंक को या फिर नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं. ये देखें, इस तफ़ा हमें मजीद रिजल्स नजर आ रहे हैं. इस तरह से हम मुख्तलिफ पेज़िस पर क्लिक करके तमाम वेब साइट्स के लिंक्स देख सकते हैं. इन वेब साइट्स को तफसील से देखने के लिए हम इन पर क्लिक कर सकते हैं. हमने फूड से रिलेटिड साइट्स के रिजल्स तो देख लिये हैं. अब हम पाकिस्तानी फूड से मुतालिका वेब साइट्स को ढूंडना चाहते हैं। आए, अब हम दुबारा सर्च बॉक्स जो के इस वक सब से उपर है, में पाकिस्तानी फूड लिखते हैं और एंटर प्रेस करते हैं। आप देख रहे हैं कि इस दफ़ा हमें टोटल ये रिजल्ट्स मौसूल हुए हैं। ये सब पाकिस्तानी फूड की वेब साइट्स हैं। हम इन में से किसी भी वेब साइट पर क्लिक करके उसे ओपन कर सकते हैं। एक जरूरी बात आपको बताते चलें कि ज्यादा रिलिवेंट वेब साइट्स के लिंक्स हमें पहले पेज पर नजर आते हैं। अभे तक हमने सर्च एंजिन्स को इस्तमाल करके जिस इन्फरमेशन को ढूंडा है उससे हमें विराइटी ओफ रिजल्स मिलते हैं। हम उन रिजल्स को मजीद रिफाइन और नैरो करना चाहते हैं यानि इस तरह उस इन्फरमेशन को ढूंडना चाहते हैं कि हमें सिर्फ रिलिवेंट इन्फरमेशन ही मिले। आईए इस सेक्षन में हम ये देखते हैं कि सर्च एंजिन को मजीद एफिशन्टली किस तरह इस्तमाल कर सकते हैं। इसके लिए हम सिलेक्शन क्राइटीरिया को इस्तमाल करते हैं। सेलेक्शन क्राइटेरिया को इस्तमाल करने के लिए हम एक और सर्च एंजिन को इस्तमाल करते हैं. हमने याहू के सर्च एंजिन को ओपन करना है. इसके लिए हमने ब्राउजर के एड्रेस बार में https colon front slash front slash search dot yahoo dot com टाइप करके enter प्रेस किया है. अब हम इसमें सेलेक्शन क्राइटेरिया के जरीए सर्च करने के लिए पहले boolean operators का इस्तमाल सीखते हैं. हम और, and, or not operators को इस्तमाल करेंगे. इस बात का ख्याल रहे कि boolean operators को हमेशा capital letters में लिखना चाहिए. सबसे पहले boolean operator and का इस्तमाल सीखते हैं. जब सर्च टर्म में दो या दो से ज्यादा words के दर्मियान and लिखा होता है, तो इसका मतलब ये होता है कि ऐसे web pages दिखाओ, जिसमें सारे words शामिल हूँ. मसलन, हम याहू के सामने box में hardware and software लिखते हैं, जिसका मतलब है कि ऐसे pages दिखाओ, जिनमें words, hardware और software दोनों हूँ. याद रहे कि and को capital letters में लिखना है. अब हम enter, press करते हैं. ये देखें, जैसे ही हम enter, press करते हैं, हमें ये results मौसूल हुए हैं. आप देख रहे हैं, इन results में hardware और software के लव्ज, prominent और bold हैं. आप देख रहे हैं कि इस दफ़ा भी हमें एक screen पर total results से बहुत कम result नज़र आ रहे हैं. हम बाकी के results को देखने के लिए last में बने अगले pages के दो, तीन, चार, पांच, लिंक्स वगारा को क्लिक कर सकते हैं. AND के बाद अब हम OR, operator को इस्तमाल करते हैं. इसके लिए हम शुरू में search box में AND को OR से replace करते हैं. इस search term में boolean operator OR का ये मतलब है कैसे web pages दिखाओ, जिन में hardware या software कोई भी लवज आया हो, यानि AND के result में उन web pages के links नजर आये थे, जिन में दोनों words hardware और software शामिल थे, जबके और के result में कोई एक word शामिल है. अब हम NOT operator का इस्तमाल सीखते हैं. इस दफ़ा हम search with के box में hardware not software की term को लिखते हैं. इसका मतलब ये है कि ऐसे pages दिखाओ, जिसमें लवज hardware तो हो, लेकिन software ना हो. Advanced Search मुख्तलिफ search engines में search के अमल को मजीद specify करने के लिए कुछ advanced options मौझूद हैं. हम यहाँ Google की advanced search की options को देखते हैं. इस वक्त हमारे सामने Google का web page खुला हुआ है. हम इसके search box में virtual university of Pakistan लिखकर enter को press करते हैं. हमारे सामने results नजर आ रहे हैं. इन results को मजीद refine करने के लिए हम Google की advanced search की option को इस्तेमाल करते हैं. इसके लिए दाएं तरफ उपर यहाँ search settings के icon पर क्लिक करते हैं. अब हमारे सामने एक list open हो गई है. यहाँ से हम advanced search पर क्लिक करते हैं. क्लिक करने से हमारे सामने एक नया page खुल गया है. इस page में सबसे पहली option find pages with की है. इसके नीचे search करने के मुख्तलिफ filters दिये गए हैं. पहले filter का नाम all these words है. जिसका मतलब है उन तमाम web pages को दिखाया जाए जिनमें ये तमाम अलफाज जो हमने search box में enter किये हैं मौजूद हूँ. इससे अगला filter this exact word और phrase का है. जिससे मुराद वो websites हैं जो बिलकुल इसी लफ्स पर ही मुश्टमिल हूँ. इसके बाद any of these words का box है. इसका मतलब है कि वो web pages नजर आएं जो इन अलफाज में से किसी भी लफ्स पर मुश्टमिल हूँ. None of these words का मतलब है ऐसी websites जिनमें इन अलफाज में से कोई भी मौजूद ना हूँ. Numbers ranging from में हम lowest और highest value देकर इससे मुतलिका web pages सर्च कर सकते हैं. इसके इलावा नीचे मजीद filters दिये गए हैं, मसलन Language, Region, Last Update वगएरा. इनके जरीए हम अपनी research को मजीद narrow कर सकते हैं. हम फिलहाल नीचे से Advanced Search पर क्लिक करते हैं. Advanced Search के हवाले से address bar के नीचे मुख्तलिफ categories भी दी गई हैं. जैसा कि आप देख रहे हैं, इन में web, images, videos, news वगएरा शामिल हैं. मसलन अगर हमें अपना result किसी वीडियो में ढूनना है, तो हम वीडियो की option पर क्लिक करते हैं. तो देखें, Virtual University से मुटालिग जितनी वीडियोज अवेलिबल हैं, वो हमें नजर आ रही हैं. इसी तरह हम images में भी search कर सकते हैं, या फिर search tools पर क्लिक करके, मुख्तलिफ options को इस्तेमाल करके अपने मतलूबा result के करीब पहुँच सकते हैं. Summary इस section में हमने discuss किया कि search engines क्या होते हैं और ये कैसे काम करते हैं. Web pages को search करने के लिए boolean operators का इस्तेमाल और advanced search की feature को भी discuss किया. Email Application Microsoft Outlook Objectives Module 6 के इस हिसे में आप सिखेंगे कि email application क्या होती है और इसे कैसे open और close किया जाता है. Email account configuration कैसे की जाती है, email कैसे receive करते हैं और कैसे read की जाती है. Introduction जैसे आम खत होता है, वैसे ही electronic mail या email एक ऐसा तरीका है, जिससे हम internet को इस्तमाल करते हुए, कोई message, कोई picture या कोई information भेज सकते हैं. और जिस application को use करते हुए, email send की जाती है, उसे email application कहते हैं, जैसे Microsoft Outlook, Incredi Mail या Windows Live Mail वगेरा. हम Microsoft Outlook 2010 को इस्तमाल करना सीखेंगे, जो MS Office 2010 में से install होता है. हो सकता है कि आपका email send करने का program इससे थोड़ा फर्क हो, यानि buttons थोड़े आगे पीछे हों, लेकिन काम करने का तरीका तकरीबन एक जैसा ही होगा. हम basic idea लेंगे कि कैसे किसी program को use करते हुए, email को send, open और receive किया जाता है. इसके लावा हम email की basic settings वगेरा करना भी सीखेंगे. Microsoft Outlook 2010 Microsoft Outlook को आप दो तरीकों से open कर सकते हैं. पहले तरीके में आप desktop पर Microsoft Outlook के icon को double click करके open कर सकते हैं. या फिर start menu पर click करें. अब all programs में जाएं, यहां से Microsoft Office पर click करें. और अब Microsoft Outlook 2010 के icon पर click करें. अगर आप Microsoft Outlook को पहली दफ़ा इस्तमाल कर रहे हैं, तो आपके सामने Microsoft Outlook 2010 Startup का dialogue box आ जाएगा. जैसा कि आप देख रहे हैं. हम यहां से next के button को press करते हैं. button प्रेस करते ही account configuration का dialogue box आ गया है. हम फिलहाल no को select करके next के button को press कर रहे हैं. अब हमारे सामने cancel configuration की screen है. हम फिलहाल continue with no email support के box को tick करते हैं और finish के button को press कर देते हैं. अब आपके सामने Microsoft Outlook 2010 की application open हो गई है. Microsoft Outlook Layout इस section में हम आपको Microsoft Outlook 2010 के layout के बारे में बताते हैं. Outlook 2010 का layout भी MS Word 2010 के layout से मिलता जुलता है. जैसा के आप देख रहे हैं. सबसे उपर title bar है और उसके बाईं तरफ quick access tool bar है. Title bar के नीचे ribbon tabs हैं जैसा के home, send, receive, folder और view वगेरा. हम उनमें से हर एक पर click करके नीचे उनके ribbons को देख सकते हैं और मुख्तलिफ features को इस्तेमाल कर सकते हैं. Ribbons के नीचे बाईं तरफ navigation pan है जिसमें मुख्तलिफ folders और directories दी गई हैं. मसलिन, inbox, graphs, sent items वगेरा जिनकी तफसील हम आगे चल कर देखेंगे. अब navigation pan के साथ दाईं तरफ इस हिस्से को content area कहते हैं. यहाँ पर emails की detail देखी जा सकती है. जैसे के sender कौन है, message का subject क्या है और किस तारीख को receive या send की गई है. Content area के साथ ही दाईं तरफ reading pan है. content area से जिस email को select करें, इस email के अंदर जो message टाइप होता है, वो यहाँ display हो जाता है. जैसा के आप देख रहे हैं. Reading pan के साथ दाईं तरफ आखिर में इस हिस्से को to do बार कहते हैं. इस हिस्से में आप देख रहे हैं के एक calendar दिया गया है. हम इस calendar में से किसी भी तारीख पर क्लिक करते हैं, तो एक नई window हमारे सामने आ जाती है. यहाँ से हम अपने आएंदा आने वाली तारीखों में मतवक्का कामों की तफसील लिख कर save कर सकते हैं. Email Account Configuration अब हम Microsoft Outlook 2010 को इस्तमाल करने के लिए अपने email account को configure करना सीखते हैं. इसके लिए किसी भी email provider site पर एक valid email account होना लाजमी है. सबसे पहले हम File menu से Account Settings पर क्लिक करते हैं. क्लिक करते ही हमारे सामने एक दफा फिर Account Settings की option आ गई है. हम इस पर क्लिक करते हैं. हमारे सामने एक नई window open हो गई है, जिसके title bar में account settings लिखा हुआ है. और चूँके अभी तक हमने Outlook में अपना कोई email account एड नहीं किया, इसलिए नीचे यहां इस area में कोई भी email account नजर नहीं आ रहा. हम इस application में अपने email account को add करते हैं. इसके लिए हम यहां new के बटन पर क्लिक करते हैं. क्लिक करने से add new account का dialogue box खुल गया है. यहां से हम आखरी option यानी manually configuration को select करते हैं. अब हम next को press करते हैं. Choose service के नीचे internet email की option पहले से ही selected है. हम एक दवा फिर से next पर क्लिक करते हैं. इस screen पर आपको अपने email account के बारे में information देना होगी. सबसे पहले user information की नीचे यूर नेम की फील्ड के सामने अपना नाम लिखें. हम यहां VUCPL लिखते हैं. अब इसके नीचे वाली फील्ड में आप अपना email address लिखें. यहां हम VUCPL 2010 at the rate of gmail.com लिख रहे हैं. इसके बाद server information में हम उस server के बारे में मालूमात देंगे जिस server के जरिये हमारी email send और receive होती है. चुँके VUCPL का email gmail पर बना हुआ है, इसलिए हम यहां gmail के server की settings का इंदराज करेंगे. एकाउंट टाइप के सामने POP3 selected है. हम इसमें कोई तबदीली नहीं करेंगे. इंकमिंग mail server के सामने POP.gmail.com लिखते हैं. अब हम outgoing mail server के सामने smtp.gmail.com लिखते हैं. यहां यह बात आपको बताते चलें कि हर email server की settings मुख्तलिफ होती हैं. इसलिए जिस server पर आपने अपना email बनाया हुआ है, आपने उसी server की settings यहां type करना है. अगले मरहले में log on information देना है. इसके लिए username के सामने हम अपनी email ID यानी VUCPL2010 at the rate of gmail.com लिखते हैं. और नीचे वाली field में हम अपना password लिख रहे हैं. लेकिन security reason की वज़ा से यह password लिखते हुए हमें नजर नहीं आता. अगर आप चाहते हैं कि Microsoft Outlook इस password को याद रखे और आपको हर दफा password ना देना पड़े, तो remember password को check कर दें. दूसी सूरत में इसको uncheck कर दें. दाए तरफ से deliver new messages to के नीचे existing outlook data file को select करते हैं. अब हम नीचे दिये गए more settings के बटन पर click करते हैं. हमारे सामने internet email settings की एक और window आ गई है. इसमें चार tabs दिये गए हैं. हम इनमें से पहली tab में कोई तबदीली नहीं कर रहे. दूसरी tab outgoing server की है. हम इस पर click करते हैं और पहली line को enable कर देते हैं. तीसरी tab connection की है. इस पर click करके हमें अपने मुतलिका option को select करना है. यहां पहली option पहले से ही selected है. हम इसमें कोई तबदीली किये बगएर चौथी और आखरी option advanced पर click कर देते हैं. हमें यहां Gmail server की settings के मताबिक कुछ numbers enter करने हैं. Incoming server में हम 995 enter करते हैं. इसके बाद नीचे दी गई इस line को tick कर देते हैं. आउटकोइंग server के सामने 4, 6, 5 enter करके नीचे वाली option से SSL को select करते हैं. अब हम OK का button press करते हैं. हमारे सामने फिर वो ही add new account वाली window है. अब हम दाएं तरफ दिये गए इस test account settings के button को press करते हैं. आप देख रहे हैं कि Outlook हमारी दी गई settings को test कर रहा है. और ये देखें, account settings का test काम्याबी से मुकामल हो गया है. हम यहां से close का button दिबाते हैं और add new account के dialogue box में next का button press कर देते हैं. Outlook एक दफा फिर account setting को test करता है. अब आखिर में हम इस finish के button को press करते हैं और ये देखें, Outlook में हमारा email account vucpl2010 at the rate of gmail.com add हो गया है. यहां से close के button को press कर देते हैं और यूँ आपका email account configure हो गया है. Inbox हम navigation pan से inbox को select करके send receive के button को press करते हैं. तो हमारे सामने Outlook send receive progress की window आती है, जो हमें बताती है कि Outlook आपकी emails को server से download कर रहा है. और ये देखें, हमारे content area में कुछ emails receive हो गई हैं. Send receive का button दबाने से new mails inbox में आ जाती हैं. अब navigation pan से inbox के folder पर click करें. आपके account में जिदनी भी mails हो, आप content area से उस mail या message पर click करके read कर सकते हैं. Reading a message Message read करने के लिए सबसे पहले inbox पर click करते हैं. अब हमारे सामने हमारा mailbox आ गया है. अब हम जिस message को read करना चाहते हैं, उस पर click करते हैं. अब selected message को reading pan से पर सकते हैं. अब हम email message को read या unread करना सीखते हैं. इसके लिए पहले हम ये देखते हैं कि red और unread में क्या फर्क है. जो messages हम पढ़ लेते हैं, वो read किये हुए messages कहलाते हैं. और जो messages हमने नहीं पढ़े होते, वो unread messages कहलाते हैं. हम किसी भी email program के messages को ये देख कर बता सकते हैं, कि कौन से messages पढ़े जा चुके हैं और कौन से messages नहीं पढ़े गए. इसका तरीका ये है कि जो messages bold नज़रा रहे होते हैं, उनका मतलब ये है कि ये अभी पढ़ने हैं, और जो पढ़ लिये होते हैं, वो unbold form में नज़रा रहे हैं. इस वक्त आपको outlook के messages नज़रा रहे हैं. इसमें भी जो bold messages नज़र आ रहे हैं वो भी पढ़ने हैं और जो पढ़ लिये हैं वो unbold form में नज़र आ रहे हैं इसके इलावा हमें हर message के साथ एक लिफाफे का icon भी नज़र आ रहा है जो लिफाफे open नज़र आ रहे हैं उनका मतलब है कि ये message पढ़ा जा जुका है और जो लिफाफे बंद नजर आ रहे हैं, वो मैसेज अभी नहीं पढ़े गए अगर हम यह चाहते हैं कि पढ़े हुए मैसेज पर अन्रेड का लेबल लग जाए और जो मैसेज पढ़े हुए नहीं है, उन पर रेड का लेबल लग जाए तो ऐसा भी हो सकता है इसका तरीका यह है कि जिस मैसेज पर रेड या अन्रेड का मार्क लगाना है, पहले उससे सिलेक्ट करते हैं फिर उस पर हम राइट क्लिक करते हैं मसलन, हम इस मैसेज पर रेड का मार्क लगाने के लिए इस पर राइट क्लिक करते हैं जो sub-menu open हुआ है, इसमें से Mark as Red की option को select करते हैं। अगर हम किसी folder पर Red या Unred का mark लगाएंगे, तो इस folder के तमाम messages पर वो mark लग जाएगा। मसलन हम इस वक्त इस folder पर right click करते हैं, फिर menu में से हम Mark as Red की option पर click करते हैं। अब जो message लिखा नजर आ रहा है, उसका मतलब है कि इस folder के तमाम messages पर Mark लग जाएगा। क्या वाकई आप ऐसा चाहते हैं? हम OK के button पर click करते हैं। आप देख रहे हैं कि इस folder के तमाम messages पर Red Mark लग गया है, यानि इन तमाम messages के साथ Open Envelope नजर आ रहे हैं। Create a new message Email program का असल मकसद email लिखना और भेचना है। लहाजा इस section में हम email message लिखने का तरीका सीखते हैं। जिस तरह एक खत लिखा जाता है, बिल्कुल इसी तरह एक email message लिखा जाता है। परक सिर्फ यह है कि खत कागस पर लिखा जाता है, जबके email message कीबोर्ड की मदद से email program में लिखा जाता है। आईए, अब हम email message लिखने का तरीका सीखते हैं। इसमें सबसे पहले हम home tab से new email पर click करते हैं। हमारे सामने अब ये window नजर आ रही है। ज्यादतर email program में इसी तरह की window open होती हैं, जो के एक word processor से मिलती जुलती हैं। इस window के दो parts हैं, header और body. Body में हमने वो text लिखना है, जो हम भेजना चाहते हैं। और header में हमने address बताना है, जिसको हमने message भेजना है। इसमें हम to के आगे वो email address टाइप करते हैं, जिसको हमने mail भेजनी है। इसमें subject के section में message का उन्वान बताया जाता है। इससे ये पता चलता है कि ये email किस topic के बारे में हैं। मसलन, हम ये subject टाइप करते हैं। इसके बाद हम message window में वो message टाइप करते हैं, जो हमने भेजना है। Message टाइप करने के बाद, हम send के button को click करते हैं, जिससे हमारा टाइप किया हुआ पैगाम इस email address पर पहुंच जाएगा। Responding to a message इस section में हम आपको ये बताते हैं, कि जब email messages को हम पढ़ लेते हैं, तो फिर उनका जवाब कैसे देते हैं। इसका तरीका ये है कि सबसे पहले हम इस email message को open करते हैं, जिसका जवाब भीजना है। मसलन हम Outlook के inbox के folder में इस message पर click करते हैं। अब हमें home की tab में उपर यहां पर reply और reply all के icon नज़र आ रहे हैं। इन दोनों में फरक ये है कि reply को click करने से हम सिर्फ एक sender को जवाब दे सकते हैं, जबके reply all को click करने से एक से ज़्यादा sender को जवाब भीज सकते हैं। और message उन सब को जाएगा जिनके email यहां आपको नज़र आ रहे हैं। इस वक्त हम reply के icon पर click करते हैं। आप देख रहे हैं कि हमें ये window नज़र आ रही है। हमने अपना जवाब इस window में type करना है। हमने इस window में ये जवाब type कर लिया है। इसके बाद हम send के button को click करते हैं। लीजिये, हमने message के reply कर लिया है। इसके बाद हम send items को click करते हैं। जिसको देखने से हमें ये confirm हो गया है कि हमारा message जा चुका है। जब हम अपने email messages का जवाब भेजते हैं, तो हमारे पास ये option भी है कि हम original message को साथ भेजना चाहते हैं या नहीं। आईए, अब हम ये सीखते हैं कि हम email program में किस तरह email message के साथ या उसके बागेर message का reply करते हैं। इस वक्त आपके सामने outlook का program open है। फर्स करें कि हम किसी email message का जवाब original message के बगेर भेजना चाहते हैं। इसका तरीका ये है कि पहले हम file menu पर क्लिक करते हैं, फिर उसमें options पर क्लिक करते हैं। हमारे सामने ये dialogue box open हो गया है। आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ tabs एक list की सूरत में हमें बाएं तरफ नज़र आ रहे हैं। हम यहां से mail पर क्लिक करते हैं, दाएं तरफ से settings बदल गई हैं। स्क्रॉल पार को नीचे करके हम इस dialogue box के on replies and forward के section में when replying to a message की drop down list को open करते हैं। अब जो option हमें नज़र आ रही हैं उनमें से do not include original message की option पर क्लिक करके हम इस email message का जवाब original message के बगार भेज सकते हैं। हम original message को attachment की form में भी भेज सकते हैं। इसके लिए हम इस option पर क्लिक कर सकते हैं। इसके इलावा हम इन options को select करके अपनी मर्जी की setting कर सकते हैं। फिलहाल हम Do Not Include Message की option को select करते हैं और OK के button पर click करते हैं। अब जैसे ही हमने इस message का जवाब दिया है, आप देख रहे हैं कि इसमें हमें अपना original message नजर नहीं आ रहा है। Copy, Cut and Paste इस section में हम ये सीखेंगे कि अगर हमें email message का text किसी और जगा पर चाहिए हो तो क्या हमें इसे दुबारा लिखना पड़ेगा। जी नहीं जनाब, email programs हमें messages को copy करने की सहूलत भी मुहया करते हैं। आइए, पहले ये सीखते हैं कि copy और paste का क्या मतलब है। किसी email message के text को copy और paste करने का मक्सद उसका duplicate बनाना होता है। यानि selected text अपनी असल जगा पर भी रहे और नई जगा पर भी मौजूद हो। email message को copy करके कहीं paste करने के लिए हमें कुछ steps पूरे करने होते हैं। आइए, इनने सीखते हैं। पहला step ये है कि email message से अपनी ज़रूरत के text को select करें। ये देखिए, हमने email message की window से इस portion को select कर लिया है। दूसरा step, इस text को copy करना है। इसके लिए पहले हम selected portion पर right click करते हैं, फिर इसमें से copy की option पर click करते हैं। इस message को एक और window में paste करने के लिए, हम home tab से new email पर click करते हैं, ताके एक और message window ओपन हो जाए। फिर message area में यहां right click करके paste की option पर click करते हैं। जैसे ही हमने paste पर click किया, आप देख रहे हैं कि इस message window में भी वही text नजर आ रहा है, जिसे हमने अभी थोड़ी देर पहले copy किया था। email message लिखते हुए हमें काफी editing करना पड़ती है, हमें अपने email message में लिखे गए text में से कुछ text को अकसर एक message से दूसरे message में मुंतकिल करना होता है। टेक्स्ट को इस तरह से एक message window से दूसरे message window में ले जाने के अमल को copy और paste कहते हैं। आईए, अब हम ये सीखते हैं कि एक email message को एक जगह से दूसरी जगह cut और paste कैसे करते हैं। इसके लिए हम inbox से इस message को select करते हैं और फिर home tab से reply की option पर click करते हैं। अब हम नीचे यहां से text को select कर रहे हैं। इसके बाद selected text के उपर right click करके cut की option को click करते हैं। इस option को select करने से selected text इस email message से गाइब हो गया है। दरसल computer ने इस text को यहां से निकाल दिया है क्योंकि हम इसे कहीं और ले जाना चाहते हैं। हमारा अगला step उस जगह का इंतखाब करना है जहां हम cut किये हुए text को paste करना चाहते हैं। हम इसी email में यहां उपर click करते हैं। इसके बाद हम इस जगह right click करके paste की option को select करते हैं। यह देखिए जैसे ही हमने इस option पर click किया तो selected text इस जगह पर paste हो गया। हमने एक ही message में एक जगह से दूसरी जगह cut और copy करना तो सीख लिया है। लेकिन इसके इलावा किसी और program से भी data को अपने email message में copy कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए हम इसी cut and paste या copy paste के तरीके को दोहरा सकते हैं। Auto signature signature वो matter होता है जो आपकी mail के last में आता है। इसमें आप अपना address, phone number, अपना नाम या कोई भी information दे सकते हैं। हम new email पर click करते हैं। इसके बाद signature सेट करने के लिए message के tab से signature पर click करते हैं। drop down menu से दोबारा signature पर click करते हैं। चुँके अभी तक इसमें पहले से कोई signature सेट नहीं किये गए, इसलिए ये window खाली है। अब हम इसकी पहली tab के नीचे से new के button पर click करते हैं। इस नई window में हमने signature का नाम देना है। हम यहाँ CPL टाइप कर रहे हैं और फिर OK का button दबाते हैं। इसके बाद हम edit signature के नीचे इस box में अपने signature का text टाइप करते हैं। मसलन हम पहली line में CPL टाइप करते हैं। दूसरी line में Virtual University of Pakistan टाइप कर रहे हैं और तीसरी line में phone number यानी 042-111-880-880 टाइप करते हैं। अब इस text को mouse pointer से select करके अपनी मर्जी से उपर दिये गए tools की मदद से formatting करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं। आखिर में हम नीचे दिये गए OK के button को press कर देते हैं। यूँ आपका signature set हो गया। अब हम इस signature को email message के end में insert करते हैं। इसके लिए हम cursor को message के आखिर में लेकर जाते हैं। अब दुबारा message की tab से signature पर click करते हैं। आप देख सकते हैं कि अब इसमें CPL के नाम के signature मौझूद हैं। हम इस पर click करते हैं तो ये देखें। हमारा बनाया हुआ auto signature इंसर्ट हो गया है। Proof Reading हमने शुरू में आपको बताया था कि email message की window एक word processor की तरह काम करती है। Word processor का एक बहुत एहम feature spell check है जिसकी मदद से हम अपनी spelling mistakes को ठीक कर सकते हैं। Email messages में भी spell check का feature मौझूद है। अगर हम अपने email message में typing के दोरान spelling की गलतियां कर लें तो spell checker की मदद से हम उनको असानी से ठीक कर सकते हैं। आईए इसको सीखते हैं। इस वक्त आपको email program की message window में एक message type किया हुआ नजर आ रहा है। आप देख रहे हैं कि इन में कुछ अलफाज सुर्ख रंग से underline हैं। इस सुर्ख line का मतलब यह है कि इन अलफाज के spelling गलत हैं। आईए इनको ठीक करते हैं। इसका तरीका यह है कि पहले हम review tab को क्लिक करते हैं। फिर इसमें spelling and grammar की option पर क्लिक करते हैं। हमारे सामने यह dialogue box open हो गया है। इस dialogue box से हम spell check के feature को इस्तेमाल करके अपनी गलितियों को ठीक कर सकते हैं। जिसका तरीका हम आपको पहले ही Microsoft Word के lesson में बता चुके हैं। इस section में हम email message के साथ भीजी जाने वाली attachment को open करना सीखते हैं। लेकिन ऐसा करने से पहले हम देखते हैं कि attachment क्या होती है। Attachment दरसल एक file होती है जो email message के साथ attach करके भीजी जाती है। मसलन हम अपनी data file को email के जरिये भीजना चाहते हैं। लेकिन उसके लिए हम ये चाहते हैं कि जिस तरह हमने type किया है और format किया है उसको वैसे ही भीजें। एक तरीका तो ये है कि हम अपनी data file को email window में type करें। लेकिन इसमें time बहुत लगेगा और formatting भी वैसे नहीं हो सकेगी जैसे आप जाते हैं। एक और असान तरीका ये है कि हम उस file को email message के साथ attach करके भेज दें। इससे file की formatting पर कोई effect नहीं पड़ेगा। हम simple file के अलावा video graphics, audio वगेरा की files को भी attach करके भेज सकते हैं। आईए, अब देखते हैं कि किसी email message के साथ attached file को open कैसे करते हैं। इसके लिए पहले हम email program को start करते हैं। मसलन, हम इस वक्त outlook के program को start करते हैं। हमारे सामने inbox का folder open है। इसमें जिन messages के साथ attachment लगी हुई है, इसके साथ एक paper clip बना हुआ है। यानि paper clip इस बात की निशान दही करता है कि इस message के साथ कोई file attach करके भेजी गई है। अब हम एक attachment वाली email पर double click करते हैं। आप देख रहे हैं कि एक email message एक नई window में open हो गया है। इसमें subject की heading के नीचे attachment के साथ एक file name नजर आ रहा है। अब इस file को open करने के लिए हम इस पर right click करते हैं। फिर sub menu के मुख्तलिफ options में से हम open पर click करते हैं। आप देख रहे हैं कि हमारी attach की हुई file अपने मतलूबा program में open हो गई है। यानि जिस program की file attach होगी वो उसी program में open हो जाएगी। अब हम इस file को close करते हैं और एक attachment को direct save करना सीखते हैं। अब फिर हम attachment वाली file पर right click करते हैं। जो menu नजर आ रहा है इसमें से save as की option पर click करते हैं। अब हमें save attachment का dialogue box नजर आ रहा है। हम यहां से इस file को save करने के लिए इस folder को select करते हैं। इसके लावा file name के आगे यह नाम type करते हैं। आखिर में हम save के button पर click करते हैं। इस तरह से हमारी attachment एक folder में save हो गई है। और हम इसको किसी भी वक्त open कर सकते हैं। जिस तरह हमने email message में attachment को open करना सीखा था। इसी तरह ऐसा भी हो सकता है कि अपने email message के साथ कोई file attach करके भेज सकें। हम किसी भी किसन की file attach कर सकते हैं। मसलन, text file, picture, audio या video file। आइए, अब हम यह सीखते हैं कि किसी email message के साथ file कैसे attach की जाती है। पहले हम outlook में से new email message की window को open करते हैं। इसके बाद हम message टैब में से attach file के icon पर click करते हैं। हमारे सामने ये dialogue box open हो गया है। इसमें हम drive और folder को select करते हैं। जहां वो file पड़ी हुई है, जिसको हमने attach करना है। यहां से हम folder select करते हैं। और फिर हम इस folder में से उस file पर click करते हैं। इसके बाद insert के button को press करते हैं। आप देख रहे हैं कि हमारी selected file का नाम यहां नजर आ रहा है। हम यहां से इस तरीके के मताबिक एक से ज्यादा files को भी attach कर सकते हैं। अब हम इस email message और इसके साथ attach की हुई file को भेजने के लिए send के button पर click करते हैं। जिससे यह email message file के साथ attach होकर चली जाएगी। Search for a message जब email program में messages की तादात बहुत जाएगी। तो उन में किसी information को ढूनना बहुत मुश्किल और lengthy process है। इसके लिए हमें तमाम messages को ढूनना और उनके contents को तफसील से पढ़ना पड़ता है। लेकिन Microsoft Outlook के एक बहुत कारामद feature search को इस्तमाल करके हम email messages में मुख्तलिफ किसम की searches को बहुत असानी से कर सकते हैं। आएए, इस section में हम ये सीखते हैं कि email program में मुख्तलिफ किसम की searches कैसे करते हैं। इस वक्त आपके सामने Outlook open है। इसमें हमें inbox के अंदर मौजूद messages की list नजर आ रही है। फर्स करें, हम इसमें उन messages को देखना चाहते हैं, जिनके sender address, recipient address, subject या contents में हमारा मतलूब अलफ्स आया हो। इसका तरीका ये है कि पहले हम content area में इस search box के अंदर click करते हैं। इसके बाद यहां इस box में अपना keyword लिखते हैं। जैसे ही हम keyword लिखना शुरू करते हैं, content area में नीचे मुद्तलिका emails जाहिर होना शुरू हो जाती हैं। और इन सब emails में हमारा keyword highlighted डजर आ रहा है। इसी तरह हम search box से किसी भी keyword यानी sender के नाम से, sender के email से या subject name से भी अपनी मतलूबा email तलाश कर सकते हैं। और अगर कोई mail न मिले तो results में आएगा no matches found। इसी तरह किसी और folder जैसे sent items, drafts बगेरा में भी messages को तलाश किया जा सकता है। Closing Outlook Microsoft Outlook 2010 को बंद करने के लिए आप title bar पर मौजूद इस cross के button को click कर सकते हैं। और ये देखें, Microsoft Outlook के application बंद हो गई है। Summary इस lesson में हमने सीखा कि email एक ऐसा तरीका है जिससे हम internet पर कोई message, कोई picture या कोई information send कर सकते हैं। और जिस application को use करते हुए email send की जाती है, उसे email application कहते हैं, जैसे Outlook। कैसे email application को open, close और configure किया जाता है। mailbox कैसे open करते हैं और उस में से कैसे message read करते हैं। New message कैसे create होता है, message को कैसे read, delete और forward किया जाता है, spell checker tool कैसे इस्तमाल किया जाता है, और message को कैसे copy या cut किया जाता है। Electronic mail, objectives इस section में हम देखेंगे के electronic mail क्या है, इसके क्या फाइदे हैं, ये कैसे बनाई जाती है और इसे कैसे इस्तमाल किया जाता है। Introduction Internet के जिरिये, हम मुक्तलिफ websites को देखने और उनमें मुक्तलिफ information को ढूनने के अलावा, एक और बहुत का आरामत feature, email का इस्तमाल भी कर सकते हैं। कदीम वक्तों में और आज भी, लोग एक दूसरे से राप्ता रखने के लिए कागस पर लिखे खतूत का सहारा लेते हैं। इस तरीके से खतूत एक letter box से collect करके post office तक पहुंचाए जाते हैं। और वहां से दिये गए address तक deliver किये जाते हैं। लेकिन ये एक लंबा process है। इसमें एक आम से खत को पहुंचने में कई दिन लग जाते हैं। इस मसले को हल करने के लिए यानि information को एक जगा से दूसरी जगा ज़्यादा तेजी से पहुंचाने के लिए नित नए तरीके सोचे गए मसलन फाक्स, टेलिग्राम, टेलिफोन, इमेल वगएरा। इन में आजकर बहुत ज़्यादा इस्तमाल होने वाला आसान, सस्ता और तेज सरीन तरीका इमेल है। इमेल, electronic mail का मुखफ़ है। इमेल से हम घर बैठे, इन्टरनेट के जरीए कोई picture, message या किसी भी किसम की information दुनिया के किसी भी कोने में भेज सकते हैं। इमेल असल में आम खत की तरह है, मगर फरक ये है कि ये keyboard की मदद से computer पर लिखी जाती है। और internet को इस्तमाल करते हुए एक computer से दूसरे computer पर मुंतकिल की जाती है। इमेल अपने दोस्तों, रिष्टेदारों और colleagues को messages भीजने का आसान, तेज और बहुत economical तरीका है। इमेल को भीजने या वसूल करने के लिए आपको अलहदा से कोई payment नहीं करना पड़ती। इमेल का एक और फाइदा ये है कि आप message को जब चाहें भीज सकते हैं, इसके लिए कोई खास वक्त मुकरर नहीं है। जानी इसके लिए ये जुरूरी नहीं है कि जिस computer को आप mail भेज रहे हैं, वो on हो। अगर दूसरा computer off भी है, तो भी आपका message दूसरे computer के mail box में save हो जाएगा। Email server Email को तफसील से सीखने और इसमें काम शुरू करने से पहले, हम email के components को discuss करते हैं। जब हम कोई email message एक computer से दूसरे computer को भेजते हैं, तो उस वक्त email client SMTP और POP3 server को इस्तमाल करते हैं। आईए, इन्हें define करते हैं। Email clients वो program हैं, जो email messages को लिखने, भेजने और रसीव करने और पढ़ने के लिए इस्तमाल होते हैं। कुछ मशूर email clients में Gmail, communicator, hotmail, yahoo वगेरा शामिल हैं। SMTP, Simple Mail Transfer Protocol का मुखफफ है। ये email messages को internet के जरिए एक computer से दूसरे computer में भेजने का protocol है। POP3, Post Office Protocol का मुखफफ है। SMTP के जरिए जो message भेज़ जाते हैं, उनको रसीव करने के लिए POP3 server इस्तमाल होता है। Email client program, POP3 server के जरिए नए email messages को रसीव और download करता है। अब हम देखते हैं कि जब email messages भेज़े जाते हैं, तो किन steps से गुजरते हैं। जब हम कोई email भेजना चाहते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले हम email client इस्तमाल करके email message लिखते हैं और इसे send करते हैं। Email client इस message को SMTP server पर भेजता है, और अगर receiver local है, तो वो email message POP3 server को भेजा जाता है। Receiver computer जब चाहे POP3 server से email message को receive कर लेता है। अगर receiver computer लोकल नहीं है, तो SMTP server आपके email message को receiver के SMTP server पर transfer करता है। फिर receiver के SMTP server से ये mail POP3 server को transfer की जाती है, जहां से receiver computer इस email message को receive कर लेता है। Email address इस section में हम email address के structure को समझते हैं। हम email address को एक मिसाल के तौर पर समझते हैं। जब हम किसी को खद लिखते हैं, तो खद के लिफाफे पर उस शक्रक्स का पता लिखा जाता है, जिसको खद भेजना होता है। बिल्कुल इसी तरह जब हम एक email message लिखते हैं, तो उसको लिखने के बाद ये भी बताना होता है कि इस message को किस address पर भेजना है. इस address को email address कहते हैं. मसलन, ये एक email address है. आएए, अब इस email address के structure को समझते हैं. किसी भी email address के दो हिस्से होते हैं. इन दोनों हिस्सों को at the rate of के symbol से अलहदा किया जाता है. पहले हिस्से में username होता है. ये वो नाम होता है जिससे इस शक्स का email software में account होता है. मसलन, इस मिसाल में user का इस name से account है. ये नाम आपका अपना दिया हुआ होता है. आप अपनी मर्जी से कोई भी username दे सकते हैं. दूसरे हिस्से में उस website का URL दिया जाता है जिसमें user का email account होता है. जैसे yahoo.com और vu.edu.pk वगएरा. मसलन, इन email addresses में ये username हैं और ये website के URL हैं जहाँ इन users के account है. Creating email account. जब भी हम किसी program को इस्तमाल करना चाहते हैं तो इसके लिए जरूरी है कि हमारा इसमें account हो. यानि हमारे पास एक नाम और खुफिया कोड होना चाहिए जिसकी मदद से हम email messages को send, receive और read वगएरा कर सकें. आईए, इस section में हम बहुत इस्तमाल होने वाली website yahoo में email account बनाना सीखते हैं. सब से पहले, हम browser के address bar में mail.yahoo.com को type करते हैं. चूँके हम पहली दफ़ा अपना email बना रहे हैं, इसलिए अब हमें जो screen नजर आ रही है, इसमें sign up पर click करते हैं. हमारे सामने ये form open हो गया है. यहां पहले box में जहां first name लिखा हुआ है, हमने अपने नाम का पहला हिसा type करना है. जैसे हम यहां ये नाम type कर रहे हैं. उसके बाद दूसरे box में last name लिखा हुआ है, जिसका मतलब है हमें अपने नाम का दूसरा हिसा लिखना है, हम यहां ये नाम type कर देते हैं. अब इस से आगे वाले box में जिस नाम से हम अपना email बनाना चाहते हैं, हम यहां पर वो नाम लिखेंगे, जैसा के हम ये नाम type कर रहे हैं. अब हमने password में वो खुफिया code बताना है, जिसकी मदद से हम email account को दूबारा access कर सकें. जो password हम यहां लिख रहे हैं, उसे अपनी याद दिहानी के लिए कहीं note कर लेना चाहिए, वरना अगर भूल गए, तो email को access करना बहुत मुश्किल हो जाएगा. इसके बाद यहां इस box में वो हमें अपना mobile number बताना है, यह इसलिए जरूरी है कि अगर अपना password भूल जाते हैं, तो आपके mobile number के जरिए जरूरी मालूमात, मसलन, code वगएरा दी जा सकें. यहां से इस arrow पर हम क्लिक करके अपने मुल्क यानि पाकिस्तान को सिलेक्ट करते हैं. इस तरहा country code लिखा हुआ आ गया है. इसके बाद आप अपना mobile number टाइप करें, हम यहां एक फर्जी number टाइप करते हैं. अगली मालूमात, तारीख पेदाइश की हैं. हम यहां से पेदाइश का महीना, दिन और साल मुन्तखिब करते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं. इसके बाद यहां से हम फिलहाल जेंडर के हवाले से मेल को सिलेक करते हैं. आखिर में हम continue पर क्लिक करते हैं, जिसका मतलब है कि हमारी ये तमाम information डेटाबेस में स्टोर हो जाएं. इस तरह हमारा email याहू की website पर बन गया है. अब जब भी हम याहू मेल पर emails बगएरा को चेक करेंगे, तो इसके लिए पहले mail.yahoo.com की website को open करेंगे. हमारे सामने फिर वही शुरू वाली स्क्रीन आ गई है. इस दफ़ा हम इन बॉक्सेज में yahoo username और password बताकर email messages को receive और send कर सकते हैं. आप इस तरह किसी भी email प्रोग्रेम में अपना email account बना कर इसकी मुख्तलिफ सहूलियात से फाइदा उठा सकते हैं. Mailbox इस section में हम email software में आने वाली mails को open करने का तरीका सीखते हैं. आप जानते हैं कि जब भी हमें कोई letter मौसूल होता है तो पहले हम इससे खोलते हैं, फिर उस letter को निकालते हैं और फिर उसको पढ़ते हैं. बिल्कुल इसी तरह जब हमें किसी email प्रोग्राम में कोई email मौसूल होती है तो उसको भी पढ़ने का एक खास तरीका है. आईए इसे सीखते हैं. मसलन आपके सामने इस वक्त याहू का email वाला पेज ओपन है. हम इसमें email messages को पढ़ने के लिए inbox में मौझूद इस message पर क्लिक करते हैं. तो ये देखें, हमारे सामने ये page खुल गया है, जिसमें हम इस message को पढ़ लेते हैं. नेक्स्ट message को पढ़ने के लिए हम inbox पर क्लिक करते हैं. और इसके बाद किसी भी message पर क्लिक करके open कर सकते हैं. जब हम याहू में inbox के किसी message को देखते हैं, तो इसमें हमें ये section नजर आते हैं. सबसे उपर यहां पर subject के section में इस message की short description होती है. इसके बाद इस हिसे में इस शक्स का नाम होता है, जिसने message भेजा होता है. हम इस नाम पर mouse pointer लेकर जाते हैं, तो इस शक्स का email address जाहर हो गया है, जैसा के आप देख रहे हैं. नीचे 2 के आगे हमें इस message के recipient के email address नजर आते हैं, जिनको ये email भेजी गई होती है. टू की नीचे वाली विंडो में हमें इस message के contents नजर आते हैं. इस message को पढ़कर हम भेजी गई mail का मकसद जान सकते हैं. messages पढ़ लेने के बाद हमें अपने account से sign out भी करना होता है, ताके आपकी गेर मौजूदगी में कोई और आपके messages ना पढ़ ले. इसके लिए हम उपर यहाँ इस नाम पर अपना mouse pointer लेकर आते हैं. अब जो drop down list ओपन हुई है, इसमें से sign out पर click करते हैं. ये देखें, हमारा mailbox बंद हो गया है. summary इस lesson में हमने पढ़ा कि email server कितनी किसम के हैं और वो क्या काम करते हैं. हमने सीखा कि email address कैसे बिनाया जाता है, और mailbox में messages को देखने का तरीका भी सीखा. Mail Management Objectives Module 6 के इस हिसे में आप सीखेंगे कि address book क्या होती है. Address book में addresses को add, delete और update कैसे किया जाता है. Address book को use करते हुए कैसे एक या एक से ज्यादा लोगों को email send की जाती है. Mail folder कैसे बनाया जाता है. Mail folder से message कैसे search किया जाता है. किसी mail folder से कैसे mails को move किया जाता है. Sorting क्या होती है और messages को कैसे sort किया जाता है. Introduction इस lesson में हम email को मुख्तलिफ तरीकों से manage करना सीखेंगे. जब हम अपने email program को استعمال कर रहे होते हैं और अगर inbox या sent item वगईरा की folders में बहुत पादाद में messages store हो जाएं तो एक अच्छी practice ये है कि इनको मुख्तलिफ तरीकों से manage कर लें. मसलन आप मुनज़म तरीके से store करने के लिए नए folders create कर लें और इनमें अपने messages को store कर लें. इसके अलावा गेर ज़रूरी messages को delete कर लें. अपने messages को hard disk में फाइल की सूरत में सेव करने वगेरा. आएए, अब हम email messages को manage करना सीखते हैं. डिस्प्ले सेटिंग्स जैसा के आपने दूसरे मॉड्यूल में window के size को adjust करना सीखा था, वैसे ही हम outlook express की screen या window को मुख्तलिफ sizes में देख सकते हैं. Outlook के window के size को आप छोटा, बड़ा, minimize या फिर full screen कर सकते हैं. ये button जिस पर minus के निशान बना हुआ है, इस पर click करके अपना page minimize कर सकते हैं. आप cross के साथ वाले button restore को click करके पहले वाले size पर ला सकते हैं. अगर आप अपनी मर्जी के size करना चाहते हैं, तो page के निचले corner पर mouse pointer ले जाएं और click करके mouse को drag करें और अपनी मर्जी के size पर ले जाकर छोड़ दें. यूँ आपकी window का size अपनी मर्जी का हो गया. Modify toolbar display Microsoft Outlook का toolbar display भी internet explorer जैसा ही होता है और इसकी settings भी almost वैसी ही है. Microsoft Outlook में भी menu bar पर मुख्तलिफ tabs को लाया या गाइब किया जा सकता है. ऐसा करने के लिए ribbon area में खाली जगह पर right click करते हैं. जो list open हुई है, वहां से customize the ribbon पर click करते हैं. हमारे सामने Outlook options की नई window खुल गई है. इस वक्त main tab के नीचे जितने tabs स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं, उन में से कुछ के आगे tick mark लगा हुआ है. इस list में अगर आप किसी ऐसे toolbar के नाम पर click करें, जिसके आगे tick mark नहीं लगा हुआ, यानि वो screen पर display नहीं हो रहा, तो वो अब screen पर display हो जाएगा. जैसा के हम अभी developer पर click कर रहे हैं, अगर किसी toolbar के आगे tick mark लगा हो, तो उस पर click करने से वो toolbar screen से हट जाएगा. जैसा के आप देख सकते हैं, व्यू के आगे अब एक tick mark लगा हुआ है. जब हम व्यू के option पर click करते हैं, तो देखिए, व्यू की tab स्क्रीन से गाइब हो गई है, और developer का tab डिस्पले हो गया है. Address book इस section में हम email program में address book create करने का तरीका सीखते हैं. इसके लिए पहले हम address book को एक मिसाल से सीखते हैं. रोज मरे जिंदकी में आप अपने दोस्तों, रिष्टेदारों और colleagues के नाम, address, phone numbers वगेरा record रखने के लिए diary यकीनन इस्तमाल करते होंगे. इसका फाइदा ये होता है कि आपको अपने जानने वालों के addresses वगेरा याद नहीं रखने पड़ते और diary की मदद से आप बाअसानी किसी address को देख सकते हैं. बिल्कुल इसी तरह email program को इस्तमाल करते हुए अपने तमाम contacts के email addresses को याद रखना एक मुश्किल काम है. लेकिन घबराएए नहीं, email program आपको ये facility मुहिया करते हैं कि आप अपने तमाम contacts की email addresses को याद रखने के बज़ाए उनका record रख सकते हैं. इसके लिए हम Microsoft Outlook 2010 में address book को create करने का तरीका सीखते हैं. address book पिल्कुल एक diary की दरहा काम करती है, जिसमें आप अपने contacts के नाम, phone number, email address वगएरा सेव कर सकते हैं. फिर जरूरत पढ़ने पर इन addresses को दुबारा टाइप करने के बज़ाए, address book से इस information को आसानी से access कर सकते हैं. लेकिन एक address book कैसे बनाई जाती है, इसमें record कैसे store किये जाते हैं, आएए इसे सीखते हैं. सबसे पहले हम Microsoft Outlook को start करते हैं, इसका तरीका हम आपको पहले ही बता चुके हैं. Outlook के अंदर, address book एक ऐसी application है, जिसमें हम names, email address, postal addresses वगएरा सेव कर सकते हैं. अब हम address book create करने के मुख्तलिफ steps को follow करते हैं. पहले हम tools menu को open करते हैं. Address book में बहुत से तरीकों से addresses add किये जाते हैं. हम Microsoft Outlook में किसी भी email address पर right click करते हैं, और sub menu से add to contacts पर click करते हैं. तो हमारे सामने एक नई window आ गई है, जिसमें इस email से मतालिका कुछ information यानि email, name बगएरा पहले से ही मौजूद हैं. हम इसमें मजीद information का इदाफा कर सकते हैं. जैसा कि आप देख रहे हैं, इसके बाद हम save and close के button को press करते हैं. इस तरह ये email address address book में save हो गया है. और हम बाद में address book को use करते हुए इस email address पर mail send कर सकते हैं. इसके इलावा हम home के tab में new item पर क्लिक करते हैं, तो जो list open हुई है, इसमें से हम contact पर क्लिक करते हैं. अब हमारे पास फिर वो ही contact की window आ जाती है, जिसमें जरूरी information फिल करके हम contact list बना सकते हैं. Contact group पहले हम ये देखते हैं कि contact group क्या होता है? Contact group एक sub address book की तरहा है, जिसमें हम उन तमाम लोगों के नाम और email addresses वगेरा save करते हैं, जिनको हमने इकठे email भेजनी हो, और उसे एक नाम दे देते हैं. इसे contact group कहा जाता है. अब हम देखते हैं कि contact group कैसे बनाया जाता है. सबसे पहले हम navigation pan से contacts के folder पर क्लिक करते हैं. अब home tab में मौजूद इस new contact group की option पर क्लिक करते हैं. हमारे सामने contact group का dialogue box खुल गया है. यहां हम पहले name के सामने इस group का ये name टाइप करते हैं. इसके बाद add members के button पर क्लिक करते हैं. हमारे सामने एक list open हुई है, जिसमें members को add करने के लिए तीन options दी हुई हैं. यानि हम outlook contact से, address book से या new email पर क्लिक करके add कर सकते हैं. फिलहाल हम यहां से from outlook contacts को select करते हैं. हमारे सामने outlook में save किये गई contacts की list आ गई है. यहां से हमने जिन emails का group बनाना है, इनको बारी-बारी select करते हैं और नीचे से members के button को दबाते जाते हैं. जैसा कि आप देख रहे हैं. इसके बाद हम ok के button को press कर देते हैं. इस तरहाद तमाम selected emails हमारे बनाए गई group में add हो गए हैं. यहां से save and close के button को दबा कर इस अमल को complete करते हैं. अब हम contact group का استعمال देखते हैं. इसके लिए हम home की tab से new email पर click करते हैं. यहां से to पर click करते हैं तो आप देख रहे हैं कि हमारे सामने address book open हो गई है. अब जिन addresses पर email भेजना हो उनको एक-एक करके select करते हैं और नीचे से to पर भी बारी-बारी click करके add करते जाते हैं. इसके बाद हम OK का बटन प्रेस करते हैं. यह देखें, हमारे new email message में to के सामने वो सारे emails आ चुके हैं और हमें उनको type नहीं करना पड़ा. इसी तरह, हम CC और BCC के सामने भी address book से contacts को add कर सकते हैं. Removing a contact जिस तरह, हमने address books में मुख्तलिफ contacts के mail address को add करना सीखा, इसी तरह, हम mail address को delete भी कर सकते हैं. आईए, इसे सीखते हैं. इस वक्त हमारे सामने outlook का program open है. इसमें सबसे पहले हम contacts के folder पर click करते हैं. इसके बाद हम contacts की window में इस contact group पर double click करते हैं, जिसमें हमने contact delete करना है. हमारे सामने ये dialogue box open हो गया है. अब हम इस contact को select करते हैं, जिसको हमने delete करना है. इसके बाद हम add members के साथ बने इस button पर click करते हैं, जिस पर remove member लिखा हुआ है. आप देख रहे हैं कि ऐसा करने से selected contact फॉरण remove हो गया है. हम इसी तरीके से एक से ज़्यादा contacts भी delete कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए पहले हमें उनको select करना पड़ेगा. अगर हम पूरी address book को delete करना चाहें, तो ऐसा भी कर सकते हैं. हम इस address book को delete करने के लिए इस button पर click करते हैं, जिस पर delete group लिखा हुआ नजर आ रहा है. जैसे ही हम इस पर click करते हैं, एक confirmation message आ गया है, जो हम से इस group को delete करने के लिए confirm कर रहा है. हम Yes पर क्लिक करते हैं आप देख रहे हैं कि वो Contact Group फॉरन डिलीट हो गया है New Email Folder इस सेक्शन में हम Email Messages को मैनेज करने के लिए Outlook Program में निया Folder Create करने का तरीका सीखते हैं पहले हम एक मिसाल के जिरिये ये देखते हैं कि Folder क्या होते हैं आपने अक्सर देखा होगा कि Library में किताबें एक जगा एक अठी पड़ी होने की वज़ाए Subject Wise मुख्तलिफ Cupboards में पड़ी होती हैं जिससे हमें किसी भी किताब को ढूंडना बहुत आसान हो जाता है इसी तरह अगर हम तमाम आने वाले Messages को Inbox के Folder में रखें तो एक ही Folder में Messages की तादाद बहुत ज़्यादा हो जाएगी और इसमें मखसूस Messages को ढूंडना बहुत मुश्किल हो जाएगा इसका अच्छा हल ये है कि हम Email Messages को Library Books की तरह एक Organized तरीके से अलहदा अलहदा Folders में रखें Outlook में अपने Messages को Organize करने के लिए आप जितने Folders चाहें Create कर सकते हैं फिर इसमें अपनी मर्जी के Email Messages को Save कर सकते हैं लेकिन ये कैसे होता है? आईए इसे सीखते हैं सबसे पहले हम नया Folder Create करने के लिए Outlook की Main Screen से Folder के Tap पर क्लिक करते हैं अब Folder के Tap में मौझूद इस New Folder की Option पर क्लिक करते हैं अब हमें ये Dialog Box नजर आ रहा है हमने यहां ये बताना है कि नए Folder का नाम क्या होगा और वो किस Location पर सेव होगा हम इस Dialog Box के Folder Name के Box में ये नाम लिखते हैं यानि हम इस नाम से Folder Name बनाना चाहते हैं Folder Contains के Section में हमें ये बताना है कि इस Folder में किस किसम की Information होगी अगर हम Mail Messages के इलावा कुछ और Store करना चाहते हैं तो हम इस Aero पर क्लिक करते हैं आप इस List में से कोई भी Option सेलेक्ट कर सकते हैं हम फिलहाल Mail and Post Items को ही Selected रहने देते हैं इसके आखरी Section में हमने ये बताना है किस Folder को कौनसी Location पर रखना है इस वक्त हमें मुख्तलिफ Folders के नाम नज़रा रहे हैं हम यहां से Personal Folder को Select करते हैं यानि हम इस Folder को Personal Folder में Save करना चाहते हैं आखिर में हम OK के बटन पर क्लिक करते हैं आप देख रहे हैं कि हमारा बनाया हुआ फोल्डर हमें Personal Folder की लिस्ट में यहां पर नज़र आ रहा है Moving Message to Other Folder हम Outlook के अंदर E-Mails को एक Folder से दूसरे Folder में भी Move कर सकते हैं आईए देखते हैं ये कैसे करना है हम Inbox में इस Message पर Right Click करते हैं और फिर Sub Menu से Move पर Mouse Pointer को ले कर जाते हैं जो लिस्ट हमारे सामने आई है इसमें से Other Folder पर क्लिक करते हैं हमारे सामने Move Items का Dialog Box ओपन हो गया है यहां से हम इस Folder को Select करते हैं जहां हमने इस E-Mail को Move कराना है हम यहां से Junk E-Mail को Select करते हैं और फिर OK का बटन दबाते हैं अब यह देखिए वो E-Mail हमें Inbox में नजर नहीं आ रही हम Navigation Pan से Junk E-Mail के Folder को Select करते हैं तो यह देखें वोही E-Mail हमें यहां Content Area में नजर आ रही है E-Mail Sorting सबसे पहले हम देखते हैं कि Sorting से क्या मुराद है Sorting से मुराद Mail Box में Messages की तरतीब दुरुस्त करना है यानि Messages को किसी खास तरतीब के मताबिक Set करना आप Messages को By Date, By Subject, By Size बगएरा के हिसाब से Sort कर सकते हैं इसको करने के लिए हम Content Area में Search Box के नीचे यहां Arrange By पर क्लिक करते हैं आप देख रहे हैं कि हमारे सामने बहुत सारी Options आ गई हैं और इसमें Date पर पहले से क्लिक किया हुआ है हम इसमें से अपनी मर्जी की तरतीब दे सकते हैं मसलन हम यहां से From पर क्लिक करते हैं तो यह देखें हमारी E-Mails Sender के हिसाब से तरतीब में आ गई हैं इसी तरह Arrange By मेन्यू में से Attachment पर क्लिक करने से दो Folders बन गए हैं With Attachment में ऐसे Messages हैं जिनमें तवाम E-Mail Messages के साथ कोई File Attached है जबके No Attachment में ऐसे Messages हैं जिनके साथ कोई File Attached नहीं है इसी तरह हम और दूसरी Options को इस्तमाल करके अपने Messages को डिफरेंट तरीकों से Sort कर सकते हैं Message Tagging E-Mail Tagging का मतलब है कि हम किसी E-Mail पर ऐसा एक निशान लगा दें जिससे हमें इस E-Mail की Priority या Importance का पता चले इसके अलावा इन E-Mails के Follow-Up के हवाले से भी निशान लगाए जाते हैं Priority किसी Message की Value या एहमियत को कहा जा सकता है यानि कौन सा Message ज्यादा Important है और पहले Send होना चाहिए हम इस वक्त Home टैब से New E-Mail पर क्लिक कर रहे हैं अब इस Message की High Priority सेट करने के लिए Message टैब में मौजूद High Importance पर क्लिक करते हैं अब आपके Message की Priority High Set हो गई है और अगर हम इसकी Priority कम करना चाहते हैं तो Low Importance के Button को Press करते हैं इसके इलावा आप अगर किसी Message को किसी और Time के लिए चोड़ना चाहें तो Flag के साथ Follow Up वाला Button Press करेंगे अब हम Messages को Flag लगाना सीखते हैं लेकिन इसके लिए पहले हम ये देखते हैं कि Flag से क्या मुराद है एक Office में काम करने के दुरान जब आपको Mails मौसूल होती हैं तो उनको पढ़ने के बाद आपके पास दो Choices होती हैं एक तो ये कि कुछ ऐसी Mails होती हैं जिनको फॉरन जवाब देना होता है जबके कुछ Messages ऐसे होते हैं जिनको आप कुछ अरसे के बाद जवाब दे सकते हैं आप उनको मुख्तलिफ तरीकों से Organize करते हैं बिल्कुल इसी तरह जब हमें E-Mail Box में E-Mails मौसूल होती हैं तो उन मेंसे कुछ ऐसी होती हैं जिनको फॉरन जवाब देना होता है जो Messages हमारे लिए बहुत एहम हैं और जिनका हमने फॉरी जवाब देना होता है तो उसके लिए हम उन पर फ्लैग लगा लेते हैं इसका फाइदा ये होता है कि हमें एक Reminder मौसूल होता है जिसमें हमें ये याद दिहानी कराई जाती है कि हमने इस Messages को कब जवाब देना है या कब पढ़ना है वगेरा आईए, अब हम ये सीखते हैं कि Messages पर फ्लैग कैसे लगाया जाता है हम Outlook में फ्लैग लगाने का तरीका सीखते हैं इसके लिए पहले हम इस Program को Open करते हैं इस वक्त हमारे सामने Outlook के Inbox का फोल्डर पहले से Open है हम Inbox के Messages में से किसी Message पर फ्लैग लगाना चाहते हैं इसके लिए हम Inbox के उस Message को Select करते हैं जिस पर हम फ्लैग लगाना चाहते हैं फिर उसके बाद Home की टैब से Follow Up को क्लिक करते हैं हमारे सामने Drop Down List ओपन हो गई है यहां से हम Add Reminder पर क्लिक करते हैं हमारे सामने ये Dialog Box ओपन हो गया है इसमें सबसे पहले हम Flag 2 की Drop Down List को ओपन करते हैं इसमें हमने ये बताना है कि हमने किस Purpose के लिए Flag Add करना है Forward, No Response, Read या Reply वगयरा के लिए हम यहां से Reply को Select करते हैं इसके बाद हम Start Date के Box को क्लिक करते हैं और दिये गए कलेंडर में से उस Date का इंतखाब करते हैं जिस दिन हमें इस Email का जवाब देना है हम यहां से इस Date को Select करते हैं Due Date वो तारीख है जिस दिन इस Email का जवाब हर सूरत लाजमी है हम इसमें से भी Start Date वाली तारीख को Select करते हैं अब हम Reminder की Option को Mark करते हैं और इस दफ़ा हम Due Date से एक दिन पहले की Reminder Date को Select करते हैं ताके हमें एक दिन पहले Reminder मिल सके कि हमने इस Email का जवाब देना है इसके बाद हम Time सेट करने के लिए इसकी Drop Down List को Open करते हैं यहां से हम Reminder के Time को Select करते हैं और आखिर में OK के बटन पर Click करते हैं OK प्रेस करने से Reminder सेट हो जाता है और साथ ही Dialog Box भी Close हो जाता है अब हमें Reading Pan में से ये पता चल रहा है केस पर जो Flag सेट किया है, इसकी Date और Time वगेरा क्या है जैसे ही मुकररा Time पर हमारे पास Reminder जाहिर होता है तो इसमें एक Dialog Box खुल जाता है जिसमें कुछ अहम Options नजर आ रही है सबसे पहले Dismiss All का बटन है यानि तमाम Reminders को Dismiss कर दिया जाए इसके बाद Open Item का बटन है इसको प्रेस करने से मतलूबा Message जिसके लिए हमने Reminder लगाया था, खुल जाएगा और तीसरा बटन Dismiss का है जिसका मतलब है कि मतलूबा Reminder को Dismiss कर दिया जाए इसके बाद Click Snooze to be Reminded Again है जिसका मतलब है कि इस Reminder को कुछ देर बाद दुबार एक्टिवेट कर दिया जाए जिसका Time हम Drop Down Menu से Select कर सकते हैं अब अगर हम इस Flag को खत्म करना चाहते हैं तो इस Message पर Right Click करते हैं और फिर Clear Flag पर Click करते हैं जिससे Flag हमारे Message से Remove हो जाएगा Deleting a Message इस Section में Email Messages को Manage करने के लिए गैर जरूरी Messages को Delete करना सीखते हैं हम गैर जरूरी Email Messages को बहुत आसानी से Delete कर सकते हैं इसका तरीका ये है कि सब से पहले हम इस Message को Select करते हैं जिसको Delete करना है मसलन हम Inbox से इस Message को Select करते हैं इसके बाद हम इस Message पर Right Click करते हैं हमारे सामने ये सब मेन्यू ओपन हो गया है हम इसमें से डिलीट की ऑप्षिन पर क्लिक करते हैं आप देख रहे हैं कि सिलेक्टेड मैसेज फॉरन डिलीट हो गया है और कोई कन्फिरमेशन मैसेज नहीं आया लहाजा हमें इस आप्षिन को बहुत एहत्याद से अप्लाई करना चाहिए आप एक से ज्यादा मैसेजज को भी डिलीट कर सकते हैं लेकिन पहले इन मैसेजज को सिलेक्ट करना पड़ेगा हमने मैसेजज को डिलीट करना तो सीख लिया है लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि हमने गलती से किसी ऐसे message को delete कर दिया हो जिसको हम delete नहीं करना चाहते घबचाए नहीं, हम जिन email messages को delete कर देते हैं, वो permanently delete नहीं होते बलके वो एक folder जिसका नाम deleted items हैं, इसमें move हो जाते हैं हम deleted items के folders से उन messages को un-delete कर सकते हैं आईए इसको सीखते हैं सबसे पहले हम navigation pan में से deleted item के folder को select करते हैं अब हमें content area में deleted messages नजर आ रहे हैं हम इस message को select करते हैं जिसको हमने un-delete करना है फिर हम इस message पर right click करते हैं जो sub menu नजर आ रहा है इसमें से हम move की option पर click करते हैं हमारे सामने ये list open हो गई है यहां हमने ये बताना है इस delete किये हुए message को किस folder में ले कर जाना है हम inbox को select करते हैं इसके बाद हम inbox की folder पर click करते हैं आप देख रहे हैं कि हमारा delete किया हुआ message दोबारा से inbox में नजर आ रहा है Summary इस lesson में आपने देखा कि address book एक ऐसा program या software है जहां हम names, email addresses, postal addresses वगेरा save करते हैं Address book में कैसे addresses add या delete किये जाते हैं messages की sorting या तर्तीब के मुक्तलिफ तरीकों के बारे में जाना और ये जाना कि message की priority कैसे set की जाती है Information security इस सबक में हम आपको इंटरनेट पर mail जोल और गुफटगों के बारे में बताएंगे Social media से मुराद आपस में बाचीत का ऐसा forum है जहां मुख्तलिफ लोग online मिलते हैं और आपस में अपने ख्यालात का इजार करते हैं और एक दूसरे से अपनी मालुमात शेयर करते हैं पहले वक्तों में सिर्फ टेलेविजिन को ही social media समझा जाता था मगर internet और नई इजादात जैसा के social media ने हमें आपस में बाचीत करने तस्वीर की शकल में अपनी राय का इजहार करने और अपने दोस्तों, रिष्टेदारों या आम लोगों की राय लेने के काफी जराय मुहया किये हैं इन social media websites पर कोई भी अपना account बना सकता है और अपनी जरूरत के मताविक इस्तिमाल कर सकता है जैसा कि अच्छे और बुरे लोग हर जगा मुझूद होते हैं, इसी तरह social media websites पर भी अच्छी और बुरी जहनियत के लोग हो सकते हैं इस lesson में हम आपको कुछ ऐसे points बताएंगे जिनको मदे नजर रखते हुए आप social media का महफूज इस्तिमाल कर सकेंगे इस सबक में हम सिर्फ Facebook, Twitter और YouTube पर बात करेंगे जब भी आप किसी social media में account create करते हैं, तो आपको इन बातों का ख्याल लाजमी रखना चाहिए 1. सबसे पहले आपको इन social media websites की security and privacy settings को लाजमी पढ़ना चाहिए आपको अपनी मर्जी के मुताबिक इस website की settings करनी चाहिए मिसाल के तौर पर आपकी पोस्ट या तस्वीर को कौन देख सकता है, कौन आपकी बात या तस्वीर पर अपनी राय दे सकता है 2. टू स्टेप स्कूरिटी वेरिफिकेशन टू स्टेप स्कूरिटी के जरीए आप अपने social networking website और email accounts को ज्यादा महफूज बना सकते हैं जब आप अपने social networking website और email accounts में इस option को enable करते हैं, तो आपको अपना mobile number भी इन websites को देना पड़ता है तो ये websites आपको password के साथ आपके mobile पर एक SMS भी send करती है तो अब आपको password के साथ mobile पर आने वाला SMS भी देना होगा और फिर आप इन websites पर login कर सकेंगे इसका मतलब अब आपके social networking website और email accounts पहले से ज़्यादा महफूज हो गए हैं Facebook इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली social networking website है इस social networking website पर आप अपने नए दोस्त बना सकते हैं मुख्तलिफ इदारों के pages को like कर सकते हैं अपनी post या तस्वीर को अपने दोस्तों रिश्टदारों के साथ share कर सकते हैं और उनकी राए ले सकते हैं लेकिन आपकी बात या तस्वीर कौन किस तरह समझेगा, इसको किस तरह इस्तेमाल कर सकेगा, इस बात की आपको मुकमल आगाही होनी चाहिए इस section में आपको Facebook की privacy settings के बारे में बताते हैं आप उपर नीले रंग के बार में arrow पर क्लिक करें और menu में settings पर क्लिक करें यहाँ पर ऐसी options मुझूद हैं जहां आप इस बात का फैसला कर सकते हैं जो चीज आप Facebook पर post करते हैं, वो कौन देख सकता है? आपकी profile को सिर्फ आपके friends देख सकते हैं या ऐसे लोग भी देख सकते हैं जो आपकी friend list में नहीं और आपको कौन friend request भेज सकता है? आप उपर नीली रंग के बार में arrow पर क्लिक करें और menu में settings पर क्लिक करें अब आप यहाँ अपना mobile number देखर two step verification security को enable करें ट्विटर, ट्विटर भी एक social network website है जिसके जरीए हम अपना पैगाम या तस्वीर अपने दोस्तों, रिष्टदारों या आम लोगों तक पहुँचा सकते हैं लेकिन ट्विटर पर आप अपनी बात को मेहदूद अलफाज में कह सकते हैं आएए अब ट्विटर की privacy setting को change करना सीखते हैं ट्विटर की privacy setting में जाने के लिए आप दाई जानिब अपनी picture पर क्लिक करें मैन्यू पर से settings पर क्लिक करें बाई जानिब privacy and safety पर क्लिक करें और दे गई options को study करें मिसाल के तौर पर आपकी tweet को कौन देख सकता है आपको picture में कौन कौन tag कर सकता है ट्विटर two-step verification ट्विटर पर login करें आप दाई जानिब गोल दाइरे में अपनी profile picture पर क्लिक करें मैन्यू पर से settings पर क्लिक करें बाई जानिब accounts पर क्लिक करें login verification request वाली option को select करें आगे दिये गए steps को follow करें YouTube यूट्यूब अपनी बात को वीडियो के अंदाज में कहने का बड़ा मौसर तरीका है और setting icon पर क्लिक करें बाई जानिब account settings में privacy पर क्लिक करें और दी गए options को study करें Google two step verification web browser में google.com open करें दाई तरफ sign in के button पर क्लिक करें email और password दें अब दाई जानिब गोल दाइरे में अपनी profile picture पर क्लिक करें बाई जानिब sign in and security पर क्लिक करें security check up पर क्लिक करें two step verification पर क्लिक करें आगे दिये गए steps को follow करें इस तरह Google पर आपकी two steps verification enable हो जाएगी एहम नुकात आपको internet और social media website इस्तेमाल करते वक्त मदर जाजेल बातों का खयाल रखना चाहिए number one pictures and videos तसावीर ज्यादा असरंदाज और अकसर काफी ज्यादा मालूमात रखने वाली चीज़े हैं अगर तसावीर गलत हातों में चली जाएं तो वो जाती और operational security को भी खत्रे में डाल सकती हैं पेशावराना यजाती इसलाहियत में आपको हमेशा इस बात पर गौर करना चाहिए कि आप जिस चीज़ को post कर रहे हैं इनके जरीए क्या information दी जा रही है number two location services and geo tagging social media websites आपके mobile या computer के जरीए से आपकी location को मालूम कर सकती है और जो चीज़ आप share कर रहे हैं उसी के साथ आपकी location भी share हो जाती है अगरचे इसमें कुछ गलत नहीं लेकिन फिर भी आपको ध्यान रखना चाहिए कि आपकी हर location का आम होना आपके लिए खत्रे का बाइस बन सकता है इसलिए आपको ख्याल रखना चाहिए कि आपकी कौन सी information लोगों तक जा रही है और ये कैसे इस्तेमाल हो सकती है इसमें आपको आपकी online security के बारे में सोचने की जरूरत नहीं है आपके दोस्त और खानदान अक्सर आपकी मसरूफिया, सफर के इंतजामात और दीगर मालूमात के बारे में जानते हैं इस बात का यकीन करने के लिए कि वो इन मालूमात को शेयर ना करें आपको उन से भी सोशल मीडिया की privacy information पढ़ने के लिए पूछना चाहिए ताके वो भी सोशल मीडिया पर जो कुछ शेयर कर रहे हो वो इससे बाख़बर हो सोशल मीडिया को दोस्तों और खानदान के साथ राप्ते में रहने के लिए इस्तेमाल करने में कुछ भी गलत नहीं है यकीनन ये राब्ते में रहने के लिए बेहतरीन तरीका हो सकता है लेकिन ये यकीनी बनाएं कि आनलाइन किसी भी चीज़ का शेयर करना महफूज है और आपके दोस्तों और खानदान वालों को आपकी प्राइवेसी का ख्याल रहे नमबर फूर कॉमेंटिंग और डिबेटिंग खबरों की वेबसाइट, ब्लॉग्स और समाजी नेटवरकिंग साइट्स आपको अपनी कहानियों, तस्वीरों और मजामीन पर राए देने की इजाज़त देती है जिस पर और बहुत सारे लोग भी अपनी राए का इजहार करते हैं, जो आपकी राए से मुख्तलिफ हो सकती है इसलिए आपको अपने अंदर बहुत बरदाश रखनी होगी और किसी भी ऐसी गुफ्तगू से परहेस करना होगा, जिससे किसी लड़ाई या आपकी अपनी और दूसरों की इज़त पर कोई हर्फ आए इसी तरह इंटरनेट पर भी ये लोग होते हैं, आपको इन लोगों से कैसे बचना है? हम इस सबक में आपको बताएंगे, धोके बाजी और जालसाजी इंटरनेट पर सारफीन को बहुत ज्यादा मुतासिर करने वाले जुर्म हैं, इंटरनेट पर आप किस तरह धोके बाजी और जालसाजी से नुकसान उठा सकते हैं, आपको आगा होना चाहिए, धोके बाज औ जोर पर आप अपने बैंक की वेबसाइट इस्तिमाल कर रहे हैं, आपको पता होना चाहिए, जो वेबसाइट आप इस्तिमाल कर रहे हैं, वो असली है, या आप अपने बैंक से मिलती जुलती वेबसाइट पर लॉग इन हैं, और अपनी कीमती मालुमात इस पर डाल चुके हैं जिससे आपको नुकसान हो सकता है कई बार आपके एमेल अकाउंट में कुछ ऐसी एमेल आती हैं जिसमें आप से अपने बैंक अकाउंट या सोशल वेबसाइट अकाउंट को 48 घंटों में तस्तीग करवाने का कहा जाता है हकीकत में ऐसा नहीं होता ये वेबसाइट आपको फरेब लालच और धोका दे कर आप से आपके बैंक अकाउंट और आपकी जाती मालूमात लेकर अपने फाइदे के लिए इस्तेमाल कर सकती हैं जिससे आपको नुकसान हो सकता है इसी तरह जब आप कोई सोंग या सॉफ्ट वेर डाउनलोड करते हैं तो अच्छी तरह जाच लें कि आप ठीक गाना या सॉफ्ट वेर डाउनलोड कर रहे हैं कहीं आप धोके से कोई वाइरस तो डाउनलोड नहीं कर रहे ये स्कैम काफी तरह के होते हैं. जैसे आपके किसी दोस्त की तस्वीर को इस्तिमाल करके सोशल वेब साइट पर अकाउंट बनाना, फिर आप से चैटिंग करके आप से कोई मालूमात लेना जिससे आपको ब्लैक मेल किया जा सके. अगर आप अपनी मालूमात, तसावीर या वीडियोज ऐसे लोगों के साथ शेयर करते हैं, जिनको आप जानते नहीं हैं, तो ये मवाद आपको ब्लैक मेल करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है. अगर आप आर्मी में हैं या किसी सरकारी इदारे में मुलाजमत करते हैं, तो ये चीज़ आपकी जाती जिन्दगी या आपकी मुलाजमत के लिए खत्रे का बाइस बन सकती है. इस से बचने का आसान तरीका यही है कि आप आउनलाइन किसी भी अजनबी से अपनी कोई भी जाती मालूमात शेयर ना करें, और अपनी मालूमात इंटरनेट पर महदूद रखें. जनरल टिप्स, स्कैमर्स हमेशा अपनी तकनीक को फरोग देने और लोगों के साथ मुख्तलिफ तरीकों का इस्तिमाल करने की कोशिश कर रहे होते हैं. लहाजा, तमाम समाजी निट्वर्किंग साइट्स का इस्तिमाल बड़ी जिम्दारी से करें और इन बातों का खास खयाल रखें. हर साइट के लिए एक मुख्तलिफ, मजबूत और मुन्फृत पासवर्ड इस्तिमाल करें. अप सोशल वेबसाइट्स, प्रोफाइल या अकाउंट्स में दी गई मालूमात को महदूत करें, जैसा के पेदाईश की तारीख, फोन नंबर और लोकेशन वगएरा. अपने फाइदे के लिए हर वेबसाइट की प्राइविसी सेटिंग्स अच्छी तरह चेक कर लें. को देख फाल करके मनतखिब करें.